हेलो, how are you, कैसे हो आप सब? पढ़ाई वढ़ाई कैसी चल रही है? अच्छी चल रही है ना? कमेंट कर दो एक बार, आ गए क्या सब जने? बिल्कुल बिल्कुल कमेंट करो यार। तो आपको मैंने ट्रिग्नोमेट्री की तीन क्लासेस आपके सामने शेयर कर दी, आपको तीन क्लास बकायदा बहुत अच्छे से पढ़ा दी। और वो तीन क्लासें कैसे देखी, कुछ कुछ बच्चों ने तो रिव्यू करा है, लेकिन कुछ कुछ अभी भी ऐसा है कि नहीं, अगर हम सर को कमेंट करके बता देंगे तो खुद को अच्छा नहीं लगेगा ना, सेल्फ, सेल्फ रेस्पेक्ट आप लोगों की गिर जाएगी, ऐसा मत करो यार। तो कमेंट करते रहो, हमको बताते रहो चीज़, ताकि हमको पता चले कि यार हम जो पढ़ाना चाह रहे हैं वो आप लोगों को समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, और वो चीज़ आप लोगों तक पहुंच रही है या नहीं पहुंच रही, ठीक है। तो अपना जो टारगेट है सौ से सौ नंबर लाने का, तो आज उसी को लेके अपन वापस से आगे बढ़ते हैं और आज आपके एट पॉइंट टू वाला पोर्शन करेंगे। और एक और चीज मैं आपको कहना चाह रहा था कि पहले मैं ये ऐसा सोच रहा था कि CBSE और RBSE जो है वो इस साल सिलेबस सेम हो जाएगा, लेकिन, अ, जो अपने गुप्त सूत्रों से पता चली है, जो अपन ने पता लगाया है लोगों से, अ, जो RBSE के अंदर है उनसे, कि, अ, नाइन्थ और इलेवेंथ का ही सिलेबस चेंज होने की संभावना है और आपके टेंथ और ट्वेल्थ का सिलेबस चेंज नहीं होगा। इसका मतलब ये है कि जो आप लोग CBSE और RBSE वाले अभी साथ पढ़ रहे हो उनका बीच बिल्कुल अलग-अलग हो जाएगा। आप लोगों को मैं बिछुड़ दूं, बिछाड़ दूंगा, क्या बोलते हैं ना उसको, ठीक है, आप लोगों के बिल्कुल अलग-अलग बीच हो जाएगा। तो RBSE के लिए ध्यान रखना चीज कि कल या परसों में हम नया बैच स्टार्ट कर देंगे जो बाकायदा केवल और केवल RBSE के लिए होगा, ठीक है। हाँ, तो अब आप लोगों की जिम्मेदारी है जो CBSE वाला है उसकी और जो RBSE वाला है उसकी, कि आप दोनों को अब क्या करना है, इस ऐप को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा आपके दोस्तों तक पहुंचाना है। ऐसा मत सोचना है कि सबके सौ में से सौ नंबर आ जाएंगे, कोई बात नहीं, आने दो, आपको अपने से मतलब है कि हमको सौ में से सौ लाना है ना। तो अपनी ऐप को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो यार, ये नंबर वन बननी चाहिए क्योंकि अपने को बहुत अच्छा पढ़ाना है ना, और आप लोगों को भी बहुत अच्छा पढ़ना है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक एंगल्स। ओके, इससे पहले मैं आपको बता दूं कि जैसे हमने क्या पढ़ा था बच्चों कि साइन की, इसकी ट्रिग्नोमेट्री की फैमिली पढ़ी थी। उस ट्रिग्नोमेट्री की फैमिली में क्या पढ़ा था कि भैया सिक्स मेंबर्स होते थे, क्या क्या होते थे, sine, cos, tan, cot, sec और कोसेक, ये वाली चीजें पढ़ी थी। फिर मैंने आप लोगों को क्या बताया था कि जो साइन होता था वो आपके किसका उल्टा चलता था, कोसेक का। ये चीजें मैं आप लोगों को बता चुका हूं ना। चलो कोई बात नहीं, वापस लिख देते हैं यार, आप हमारे छोटे छोटे भाई बहनों है ना, वापस लिख देते हैं। साइन कोस, एक था बच्चों टेन, एक था आप लोगों के पास कोट, एक था आप लोगों के पास सेक और एक था आप लोगों के पास में कोसेक थीटा। ये छह चीजें थी आपके पास, है ना। उसमें मैंने आपको बताया था कि साइन जो था वो कोसेक का रिवर्स चलता था, कोस जो था वो आपके सेक का रिवर्स चलता था, टेन जो था वो कोट का रिवर्स चलता था। और एक और चीज टेन थीटा को क्या लिखते थे बच्चों, sine theta upon cos theta. ये मैं आप लोगों को बता चुका हूं। उसके बाद मैंने आप लोगों को ये भी बता दिया कि यार ये जो चीज थी ना, इसको अपन 90 डिग्री पे रिप्रेजेंट कैसे करते थे। ये 90 डिग्री था आपका पी, सॉरी इसको ए मान लेता हूं, इसको बी मान लेता हूं, इसको सी मान लेता हूं। ये आपका 90 डिग्री है। सपोज यहां पे मैंने कोई थीटा माना तो इस थीटा के सामने वाला ये परपेंडिकुलर था बच्चों, ये बेस था, ये आपके हाइपोटेनस था, है ना। फिर उसके बाद मैंने आपको ये भी बता दिया था कि अगर मैं इस पे प्लॉट करूं साइन को, कोस को, टेन को, कोट, सेक और कोसेक को, तो आप लोगों के पास होगा क्या कि ये पी और एच के फॉर्मेट में साइन बनता था, याद है ना वो पापा बियर पियोगे हाँ हाँ बेटा वाला कंसेप्ट, ठीक है। तो उससे अपन ने इन सभी की वैल्यू इस ट्रिग्नोमेट्रिक साइड्स के रेशो के फॉर्मेट में अपन ने निकाली थी, ठीक है। अब ध्यान देना चीज को, ट्रिग्नोमेट्रिक एंगल्स, ये जो ट्रिग्नोमेट्रिक एंगल्स होते हैं ये एक टेबल बनाएंगे अपन साइन कोस टेन इनकी। और यहां पे अभी तक जो अपन ने 8.1 तक चीज पढ़ी थी ना बच्चों, वो 8.1 तक की चीज क्या पढ़ी थी कि अपन इस 90 डिग्री के रेस्पेक्ट में पढ़ रहे थे और यहां पे कोई थीटा ले लेते थे, है ना, केवल इन दोनों से काम चल रहा था, ठीक है। लेकिन अब क्या होगा, आगे वाली जो चीजें होगी ना वहां पे आपको इस थीटा की जगह कोई वैल्यू मिलेगी। जैसे मान लो थीटा 30 डिग्री बोल दिया, थीटा 45 बोल दिया, थीटा 60 डिग्री बोल दिया, ऐसे कुछ भी थीटा की वैल्यू दे देंगे ना। उसके बाद अपन इसका और इसका इन दोनों के कंबाइंड फॉर्मेट से आगे क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। आपके एक्सरसाइज जो 8.2 है वो सबसे छोटी एक्सरसाइज है, लेकिन ट्रिग्नोमेट्री के सबसे घातक कंसेप्ट, सबसे खतरनाक कंसेप्ट आपके 8.2 में ही है। अगर 8.2 को समझनी है तो आज की पूरी क्लास देखने की कोशिश करना। और जो आज मैं आपको पढ़ाऊंगा ना वो थोड़ा हार्ड भी हो सकता है, किसी इंसान को बोरिंग भी लग सकता है, लेकिन जो इंटरेस्ट से पढ़ेगा ना वो बहुत जोरदार कंसेप्ट पढ़ेगा और आपको मजा आ जाएगा आज के बाद। मैं बोल रहा हूं आपको आज की क्लास के बाद आप ऐप को शेयर करने से रोक नहीं पाओगे, इतना प्यारा कंसेप्ट बनाऊंगा। जैसे मान लो ट्रिग्नोमेट्रिक मशीन है, है ना, सपोज ट्रिग्नोमेट्री का एक मशीन है, उसके अलग अलग पुर्जे थे, ये sine cos tan cot sec cosec, है ना। इन सभी पुर्जों को आज अपन बिल्कुल बिखेरेंगे और फिर उसके बाद पूरा मर्ज करेंगे ना, बहुत प्यारे प्यारे कंसेप्ट को सीखेंगे। तो हेडिंग लगा दो सब जने एक बार, ट्रिग्नोमेट्रिक एंगल्स, ठीक है, और इसको समझने की कोशिश करते हैं और एक बार कमेंट करके ही बताते रहो। और एक मैंने चीज नोटिस करी आप लोगों के साथ में कि आप बड़े आलसी प्राणी हो यार, सब जने बहुत आलसी प्राणी हो, है ना। पढ़ने के नाम पे पढ़ लोगे, कमेंट भी ठीक है कर देते हो, इसकी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन क्या होगा कि मैंने आपको बोला कि यार भैया मेरे को आप लोगों का टेस्ट लेना है ना, मैंने बाकायदा बहुत अच्छे से एकदम टेस्ट बनाया आप लोगों के लिए कि 8.1 की जितनी समरी बन सकती थी, जितने क्वेश्चन बन सकते थे, लेकिन आप तो मेरे से भी लेजी हो यार, मैं इतना आलसी थोड़ी हूँ यार, आप तो मेरे से भी आलसी हो। ऐसे क्या करते हो, टेस्ट के नाम पर मुझे बहुत कम लोगों के मैसेज आए कि सर मुझे टेस्ट का पेपर दो। ऐसे करोगे तो 100 में से 100 नंबर कैसे लाओगे, मैं थोड़ी आपकी जगह पेपर दे सकता हूँ। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। ये तो ठीक है, आज तो ठीक है, बाकी आप सभी के नंबर मेरे पास है ना, सभी के पेरेंट्स के फ़ोन कर दूंगा कि आज टेस्ट है तो आपको टेस्ट देना ही पड़ेगा। इसीलिए खुद से कोशिश कर लिया करो कि यार हमको टेस्ट देना है, हमको चीज़ें सीखनी है ना, नहीं आती तो हम आपको बताएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब आगे देखते हैं तो ट्रिग्नोमेट्रिक एंगल्स है ना, अब ध्यान देना चीज़ को, अब बातें नहीं, अब सिर्फ पढ़ाई करेंगे ना। तो जैसे हमारे पास छह चीजें होती थी, एक होता था बच्चों साइन थीटा, एक होता था कोस थीटा, एक टेन थीटा, एक होता था कोट थीटा, एक होता था बच्चों सेक थीटा और एक होता था आप लोगों के पास में कोसेक थीटा ना। छह चीजें होती थी हमारे पास, साइन कोस टेन कोट और सेक कोसेक, ठीक है। अब मैंने आप लोगों को क्या बताया था कि ये जो साइन और कोस है ना बच्चों, ये जो आपके पास साइन और कोस है ना, इन दोनों को बनाने के लिए एजम्पशन करा था। क्या एजम्पशन करा था, मैंने आपको बताया था कि एक राइट एंगल ट्राइंगल है, है ना।
उस राइट एंगल ट्रायंगल में अगर मैं पी और एच का रेशियो लेता हूं, किसी राइट एंगल ट्रायंगल के अंदर अगर मैं परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस का रेशियो लेता हूं, तब तो आपको मैंने बोला था कि वो वाली चीज साइन थीटा कहलाएगी। फिर मैंने आपको बोला कोस कैसे बना था भैया, तो बेस और हाइपोटेनस का रेशियो ले लिया था आप लोगों ने, तो वो क्या बन गया था, कोस बन गया था ना। उसके बाद आगे की जितनी भी चीजें थी ना वो सब इसी से तो मिलकर बनी, इन दोनों से मिलकर बनी। क्यों? क्योंकि साइन का उल्टा करते थे तो ये मिल जाता था, कोस का उल्टा करते थे ये मिल जाता था, और टेन कैसे मिलता था, इन दोनों को डिवाइड करेंगे तो टेन मिल जाएगा, इन दोनों को डिवाइड करेंगे तो कोट मिल जाएगा। समझ गए बात को? तो ये एक एजम्पशन था जिससे हमने ये सभी चीजें निकाली थी, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट ये दोनों चीजें थी, ठीक है। तो जैसे ही एंगल्स की बात करेंगे तो हमको केवल साइन थीटा निकालना आना चाहिए, बाकी की ये सब चीजें अपने आप आ जाएगी, ठीक है। अब आप लोगों ने आज तक के इतिहास में इस ट्रिग्नोमेट्रिक एंगल्स वाली चीज को रटा होगा। आज मैं आपको कंसेप्ट सिखाने की कोशिश करूंगा और इतने प्यारे कंसेप्ट सिखाने की कोशिश करूंगा, ध्यान देना चीज पे ना, बिल्कुल एकदम वैसा पढ़ेंगे जैसे कि ये चीज हमारे सामने हो रही है ना, जैसे हम खुद ऋषि मुनि है और इसको बना रहे हैं ट्रिग्नोमेट्री को आज, ठीक है। ये zero degree, thirty degree, forty five degree, sixty degree और एक मैंने लिखा नाइंटी डिग्री, ठीक है। तो ये हमारे पास एंगल से उस ट्रिग्नोमेट्री के वाला जो था थीटा पे उस पर रिप्रेजेंट करने के लिए कि थीटा अगर कभी जीरो डिग्री हुआ, थीटा अगर थर्टी डिग्री हुआ, थीटा फोर्टी फाइव हुआ बच्चों, थीटा सिक्सटी हुआ और थीटा कितना हुआ, नाइंटी डिग्री हुआ, ठीक है। अब आप लोग केवल मेरी बात को सुनते जाना। अगर मान लो मैं आपके सामने एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाऊं, केवल मेरी बात को सुनते चलना बच्चों, जहां पे चीज समझ में नहीं आती वहां पे कमेंट करके बोलिएगा हमको, ठीक है, हम आपके डाउट को वापस सोल्व करने की कोशिश करेंगे। जैसे ये नाइंटी डिग्री है, है ना, अब ध्यान देना चीज पे, ये नाइंटी डिग्री आपका ओके। अगर मैं आप लोगों को ऐसा बोलूं कि भैया ये थीटा है, ये आपका थीटा है, ठीक है। अगर मैंने आपको पूछा कि साइन थीटा, साइन थीटा की जगह पे मैं आपको रिप्रेजेंट कर दूं कि भैया साइन थीटा नहीं, थीटा जो है ना वो कितना है, जीरो डिग्री है, तो आपके दिमाग में क्या आएगा कि यार बच्चों इसका मतलब मैं ऐसा कहना चाह रहा हूं कि यार ये जो थीटा है ना, ये थीटा कितना है, जीरो डिग्री है। ध्यान रखना, अपन को ट्रिग्नोमेट्री का आविष्कारक बनना है, खुद को खुद को डिस्कवरी करनी है ना, अपन खुद ऋषि मुनि, आज से ऐसा मान लेना ये गणित हमने बनी, ठीक है। अब ध्यान देना, ये साइन थीटा था, इस साइन थीटा को कितना करना बच्चों, साइन जीरो डिग्री करना। अगर मैं इस साइन थीटा को साइन जीरो डिग्री बनाना चाहूं, इसका मतलब क्या हुआ कि भैया इस थीटा को काट के आपने इस थीटा की जगह पे कितना लिखा, जीरो डिग्री लिखा। यही तो कर रहे हो आप लोग कि इस थीटा को काट के इस थीटा की जगह हम लोग कितना लिख रहे हैं, जीरो डिग्री लिख रहे हैं ना। अगर मैं इस थीटा को काट काट के जीरो डिग्री लिखता हूं तो क्या मैं ऐसा कह सकता हूं कि ये जो थीटा है ना, यहां पे मुझे कितने का एंगल बनाना है, जीरो डिग्री का एंगल बनाना है। अब प्रैक्टिकली फील करना यहां पे कि होता क्या है कि जैसे मान लो ये थीटा था तो इसके सामने वाले को आप लोग परपेंडिकुलर मानते हो ना, इसको आप लोग हाइपोटेनस मानते हो, इसको आप लोग क्या मानते हो बच्चों, बेस मानते हो, ठीक है। अब ध्यान देना चीज पे, होगा क्या कि जैसे ये बेस है आपका, है ना, ये आपका क्या है, हाइपोटेनस है, ठीक है। अब ये बेस और ये हाइपोटेनस था, ये जो था ना, ये चीज क्या कहलाती बच्चों, एंगल कहलाता उसका थीटा, ठीक है। और अब इन दोनों के ये जो लेंथ बचती ना, इस लेंथ को आप लोग क्या बोलते हो, परपेंडिकुलर। जो इस, इस वाले कोने को इस वाले को मीट करती है उसी को अपन क्या बोलते हैं, परपेंडिकुलर, ठीक है। मार्कर दोनों अलग अलग कंपनी की, इसलिए यहाँ पे लेंथ सही नहीं आ रही, ठीक है, आप टेंशन मत लेना।
बाकी लेंथ आपके पास ये सीधी आएगी, है ना। अब ध्यान देना आगे चीज को कि जैसे ये थीटा था और ये हाइपोटेनस था ना, अब यहां पे होता क्या है कि अगर मुझे इस थीटा को जीरो डिग्री बनाना है, इस थीटा को मैं आपको बोलूं कि भैया ये जो थीटा है ना वो जीरो डिग्री होना चाहिए एंगल, तो आपके माइंड में क्या आएगा, जीरो होना चाहिए, तो यार ये इस वाले पॉइंट को उठा के यहां डाल दूं क्या, है ना, क्योंकि ये जीरो डिग्री मतलब क्या होगा, इसके बीच का गैप ही नहीं होगा ना, तो ये पॉइंट उठ के आपका बिल्कुल यहां आ जाएगा, ये पॉइंट उठ के बिल्कुल यहां आ जाएगा। तो आप यहां पे एक चीज नोटिस करोगे कि यार ये तो गैप तो कुछ रहा ही नहीं, है ना। कैसे नहीं रहा, समझना चीज को। जैसे अगर मैं आप लोगों को बोलूं <clears throat> कि यार ये वाली चीज बीसी है, ठीक है, <clears throat> ये आपका पहले कितना था, ए पॉइंट था और ये आपका हाइपोटेनस था ना, उस टाइम यहां पे थीटा बन रहा था। अब मैं आपको बोलूं कि भैया थीटा है ही नहीं, ये थीटा कितना है, जीरो डिग्री था, तो आपके दिमाग में क्या आएगा, जैसे ही थीटा जीरो डिग्री था इसका मतलब इस ए पॉइंट को उठ के यहां से ये आपकी चीज बिल्कुल नीचे आ जाएगी, तभी तो जीरो डिग्री बनेगा ना, जीरो डिग्री बना के देखना, कम वो रख के डी रख के, ठीक है, तो ये ए पॉइंट आपका बिल्कुल यहां आ जाएगा, ठीक है, ए पॉइंट इसी पर आ जाएगा, तभी तो ये एंगल जीरो डिग्री होगा, समझ गए। अगर ये पॉइंट उठ के यहां आ जाएगा तो ये तो जीरो डिग्री होगा, और आपके जो बेस होगा वो की वही डिस्टेंस क्या बन जाएगी, नीचे आ जाएगा तो हाइपोटेनस हो जाएगा, समझ गए मेरी बात को। तो जब मैं आप लोगों को बोलता हूं कि भैया साइन जीरो डिग्री चाहिए, तो क्या मैं ऐसा कह सकता हूं कि साइन जीरो डिग्री की वैल्यू चाहिए ना बच्चों, तो पी बाई एच करना पड़ेगा, क्योंकि साइन थीटा तो ऐसे ही मिलता है ना जब हम परपेंडिकुलर डिवाइड बाय क्या करते हैं, हाइपोटेनस करते हैं। तो अब आप लोग एक चीज नोटिस करोगे कि यार सर यार यहां पे तो ये पॉइंट था ना, ये उठ के तो साला यहां आ गया, अगर ये पॉइंट उठ के ए यहां पे आ गया, इसका मतलब क्या हुआ, ए और बी दोनों सेम पॉइंट है, क्योंकि ये जीरो डिग्री होगा। तो जब ये ए और बी दोनों सेम पॉइंट है ना, तो क्या मैं ऐसा कह सकता हूं कि भैया ये जो डिस्टेंस है ना परपेंडिकुलर की, ये तो कुछ डिस्टेंस है ही नहीं, है ना, क्यों नहीं, क्योंकि यहाँ पे जीरो डिग्री होगा तो ये नीचे आ गया, अगर ये नीचे आ गया तो परपेंडिकुलर भी कितना हो गया बच्चों, जीरो हो गया, परपेंडिकुलर भी कितना हो गया, जीरो हो गया। अगर आपका परपेंडिकुलर जीरो हो गया तो क्या मैं यहां पे जीरो लिख दूं क्या, है ना, और उस कंडीशन में ये हाइपोटेनस ही बेस है तो इसको तो मैं एच का एच लिख रहा हूं, तो इसको जीरो डिवाइड बाय एच लिख सकता हूं क्या। अगर मैं इसको जीरो डिवाइड बाय एच करता हूं तो आपको पता है कि न्यूमरेटर के अंदर जीरो होता है और डिनोमिनेटर में कुछ भी हो तो हमेशा उसका आंसर कितना आता है बच्चों, जीरो ही आता है क्या, समझ गए। इसीलिए हम यहां पे साइन जीरो डिग्री की वैल्यू कितनी लिखते हैं बच्चों, जीरो, इसीलिए साइन जीरो डिग्री की वैल्यू कितनी होती है, जीरो। ध्यान रखना चीज को, समझ गए मेरी बात को, क्लियर है चीज यहां तक की, समझे आप लोग? अरे कमेंट करते रहो यार, समझे क्या चीज, क्लियर है ना, ठीक है। तो याद रखना साइन जीरो जीरो होता है, इसको मैं आपको डायरेक्ट रटने का तरीका ही बताऊंगा, लेकिन मैं आप लोगों को टैलेंटेड बनाना चाह रहा हूं ना। मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि मैं आपको मेरे से भी टैलेंटेड बनाऊंगा, चाहे मैं टैलेंटेड हूं या नहीं, लेकिन आप लोगों को जरूर टैलेंटेड बनाऊंगा, ठीक है। ध्यान देना चीज पे, समझ गए ना बात को कि थीटा अगर जीरो होगा भैया तो ये यहां से उठ के यहां आ जाएगा, ये यहां से उठ के यहां आ जाएगा तो परपेंडिकुलर आपका जीरो हो जाएगा, परपेंडिकुलर जीरो हो जाएगा तो जीरो डिवाइड बाय एच मतलब कितना आ जाएगा, जीरो। इसका मतलब साइन जीरो कितना बच्चों, जीरो। तो साइन जीरो कितना हो गया आप लोगों के पास, जीरो हो गया। समझ गए बात को। अब आगे की बात करते हैं, ठीक है। तो एक एक कंसेप्ट को बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करना।
अब आगे देखते हैं, मान लो साइन थर्टी डिग्री है ना। अब जैसे मान लो मैंने यहाँ पे लिखा साइन थर्टी डिग्री, केवल इसके एंगल को अपन बनाना सीखेंगे साइन थर्टी तक, बाकी ये चीज अपने आप समझ जाओगे। तो जैसे मान लो मैंने आपको बोला साइन थर्टी डिग्री, ये भी क्या होगा भैया, पी बाई एच होगा क्या? बिल्कुल पी बाई एच होगा। अच्छा पी बाई एच होगा तो आप लोग क्या करोगे, ऐसे ही तो एक डायग्राम बनाओगे है ना, इसको ए मानोगे, इसको बी मानोगे, इसको सी मानोगे, ये कितना लिखोगे नाइन्टी डिग्री, ठीक है। यहाँ पे नाइन्टी तो यहाँ पे कितना लिखोगे बच्चों थर्टी डिग्री, क्योंकि थीटा हमारा थर्टी डिग्री। अब होगा क्या कि जब आप लोग यहाँ से ऐसा करोगे है ना, एक बेस बना के ऐसा एक लाइन बनाओगे, ठीक है, तो आप लोगों ने सपोज यहाँ पे जो 90 डिग्री वाली लेंथ थी ना, उस 90 डिग्री वाली लेंथ पे सपोज यहाँ पे 5 का कट मारा, सपोज यहाँ पे ये 90 डिग्री का आप ऐसा एंगल बनाओगे है ना, ऐसे 90 डिग्री का एंगल बनाते ना ऐसे, तो ऐसे आप घर पे भी ट्राई करना, ये क्लास खत्म होते ही पहले इसको प्रैक्टिकली ट्राई करना, आप लोग अपने आप आपको ये चीज़ समझ में आ जाएगी कि ऐसे बनाना है ना, ये 90 डिग्री का एंगल बनाना और यहाँ पे स्केल से आप 5 का कट मारना, ठीक है, 5 का कट मारेंगे तो हमारे पास यहाँ पे जो ये इसको मिलाओगे ना, जब आप लोग इस बेस लाइन से इस 30 डिग्री वाली चीज को मिलाओगे ना एंगल को, तो ये आपके पास कितना मिलेगा, 10 मिलेगा ना। तो इन दोनों का जो रेशो होगा वो हमेशा कांस्टेंट होगा, इन दोनों का जो रेशो होगा वो हमेशा कांस्टेंट होगा, मतलब फाइव बाई टेन। ये रेशो हमेशा आपको वन अपॉइंट टू के फॉर्मेट में मिलेगा। जब भी अपन यहाँ पे इस चीज को ऑपरेट कराएंगे तो ये वन होगा, ये कितना होगा आपका टू होगा। समझ गए क्या मेरी बात को? वैसे इस कंडीशन में ये भी ध्यान रखना कि अगर ये वन होगा ना तो ये भी आपका वन नहीं होगा, ये अगर वन होगा तो ये आपका रूट टू बन जाएगा, ठीक है। तो आप लोगों को मैं बताता हूं, देखो चीज समझना, आपके पास क्या होता था बच्चों, H square is equal to P square plus B square, ये वाला कंसेप्ट होता था, ठीक है। जब मैं एच को मानता हूं कि यहां पे एच कितना होगा, टू होगा, तो ये आपका एच का स्क्वायर कितना, टू का स्क्वायर फोर लिख दूं, चलो लिख देता हूं, टू का स्क्वायर कितना, यहां पे टू का स्क्वायर पी का स्क्वायर मतलब वन का स्क्वायर प्लस बेस स्क्वायर कितना, ऐसा कैसा, तो ये टू का स्क्वायर फोर प्लस का वन इधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो यहाँ पे फोर माइनस वन कितना आ जाएगा थ्री, तो बेस कितना आ जाएगा आप लोगों का रूट थ्री है ना। इसका मतलब यहाँ पे कितना आ रहा होगा उस कंडीशन में रूट थ्री। समझा आप लोग मेरी बात को? तो एक बार वापस से बोलने की कोशिश करता हूं, ध्यान देना चीज पे कि जब आप लोग साइन थर्टी डिग्री की वैल्यू निकालोगे ना, तब होगा क्या कि अगर मान लो आपके पास में ये आपने एक ट्राइंगल बनाया ना, ये आपने एक ट्राइंगल बनाया ए बी और सी, और ये आपके पास में बच्चों 90 डिग्री है ना, ये वाली चीज आपके पास 90 डिग्री, ये सपोज आपके पास 30 डिग्री का है, ठीक है। तो उस कंडीशन में क्या होगा, अगर यहां पे आप कोई भी साइड लेते हो, यहां पे आप कोई भी साइड ले लेना, ठीक है, या फिर मैं आपको वन से लेके बताता हूं। अगर मान लो आपने ये 90 डिग्री बना के यहां पे एक वन की साइड ली, ठीक है, और यहां पे अगर ये रूट थ्री लिया, रूट थ्री होता है वन पॉइंट सेवन थ्री, तो आप लोग अप्रोक्स लेके लेना one point seven three two होता है, तो स्केल से अप्रोक्स 1.73 मतलब 1.8 के लाइन लेना और ये 1 की, तो आप लोग जब यहां से इसको मीट करोगे ना, ये 30 डिग्री वाली लाइन जा रही होगी, तो ये जब इसको मीट कर रही होगी तब ये हमेशा क्या आ रहा होगा, टू आ रहा होगा। तो कहने का मतलब क्या हुआ, इन दोनों का रेशो हमेशा फिक्स होगा। जब भी ये 30 डिग्री आएगा तब हमेशा इन दोनों का रेशो क्या आएगा बच्चों, वन अपॉइंट टू के फॉर्मेट में ही आएगा। अगर मैं ऐसा ज्योमेट्रिकली रिप्रेजेंट करता हूं, ज्योमेट्रिकली मतलब वो कंपास वंपास लेके बनाता हूं, तो हमेशा ऐसी वाली चीजें बनेगी।
इसीलिए साइन थर्टी डिग्री क्या होता है बच्चों, हमेशा कितना, वन अपॉइंट टू। समझे मेरी बात को? तो ये सभी चीजें क्या है प्रैक्टिकली, अगर आप इसको प्रैक्टिकली से बना के देखोगे ना कंपास से, तो भी ये वाली चीजें ऐसे ही बनती जाएगी, ठीक है। तो अब हमारे पास हुआ क्या कि साइन जीरो डिग्री तो हमने समझ लिया था कि साइन जीरो डिग्री कितना हो गया, जीरो, ठीक है। साइन थर्टी डिग्री कितना हो गया बच्चों, one upon two. Sine forty five degree होता है आपका वन अपॉन रूट टू, है ना। साइन सिक्सटी डिग्री होता है बच्चों रूट थ्री अपॉन टू, और साइन नाइंटी डिग्री कितना होता है बच्चों, वन होता है। वापस बोल रहा हूं, साइन जीरो डिग्री होता है बच्चों जीरो, साइन थर्टी डिग्री होता है बच्चों one upon two, sine forty five degree होता है आपके पास one upon root two, sine sixty degree होता है आपके पास रूट थ्री अपॉन टू, और साइन नाइंटी डिग्री कितना होता है बच्चों, वन। अब एक बार जीरो का कंसेप्ट तो हम सीख चुके थे, है ना, ऐसे ही मैं आपको साइन नाइंटी डिग्री का कंसेप्ट भी सिखाता हूं। देखो ध्यान देना चीज पे, साइन नाइंटी डिग्री, अगर मैं साइन नाइंटी डिग्री करूं, क्योंकि ये ये और ये तो ज्योमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन, रिप्रेजेंटेशन आएंगे, स्केल स्केल्स है ना, ये चीज और ये चीज आप ओरल समझ सकते थे, इसीलिए इन दोनों को समझा रहा हूं। तो ये वाली चीज तो मैं आप लोगों को समझा चुका था। अब 90 डिग्री वाला देखना होता क्या है, sine 90 degree P by H होता है, ठीक है। ध्यान देना चीज पे, बहुत प्यारी चीज है। अगर ये पी बाई एच होता है तो मैं यहां पे देखता हूं ये वाली चीज कि ये आपका ए, ये आपका बी, ये कितना सी, ये कितना बच्चों 90 डिग्री, ठीक है। अब ध्यान देना ये आपका क्या है, <clears throat> theta है, ठीक है। अगर ये थीटा है, इसको मुझे 90 डिग्री बनाना है, इस थीटा को मुझे क्या करना है 90 डिग्री। तो होता क्या है समझना चीज को, जैसा आपके पास में कोई भी एक ये बेस लाइन है, होता क्या है, ये एक बेस लाइन है, ठीक है। अगर यहां पे आपने कोई एक 90 डिग्री का एंगल बना रखा है, यहां पे आपने क्या करा बच्चों 90 डिग्री का एंगल बना रखा है, इसको आपने परपेंडिकुलर बोल रखा है, ठीक है। इसको आपने मीट करा तो ये पॉइंट आपका सी था, है ना। ये सी पॉइंट क्या होगा आप लोगों का, मान लो जैसे 30 डिग्री, तो ध्यान रखना इस 90 डिग्री से जितना दूर पॉइंट होगा ना वो हमेशा छोटा होता जाएगा। 90 डिग्री से जितना पॉइंट दूर होगा वो क्या होता जाएगा, छोटा होता जाएगा। कैसे होगा समझना, क्योंकि इसके बीच की डिस्टेंस क्या है, छोटी है ना ये वाली। अगर मान लो मैं इस पॉइंट को आगे बढ़ाता हुआ चलूं तो क्या ये एंगल बढ़ता जाएगा क्या, समझना चीज को। अगर मैं इस थीटा सी पॉइंट को डी पे ले तो यहां पे ये ऐसा हो जाएगा, तो आपको पता है ना ये यहां से यहां आया तो ये गैप कम हो गया, ये गैप कम हो गया मतलब ये एंगल यहां से छोटा हो गया, मतलब बड़ा होता जा रहा है एंगल, समझ गए। वापस मैं अगर इस पॉइंट को यहां उठाऊंगा तो आप देखो ये एंगल और बड़ा हो गया, समझ गए। वापस इस पॉइंट को यहां लाऊंगा तो ये एंगल और बड़ा हो गया, समझ गए। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि अगर मुझे इस थीटा को यहां पे 90 डिग्री बनाना है, इस थीटा को बच्चों 90 डिग्री बनाना है ना, तो थीटा को 90 डिग्री कैसे बना सकता हूं, ध्यान देना। अब ये चीज ऐसी थी, ये आपके पास ऐसी है, है ना, ये दोनों चीज ऐसी। अगर मुझे इस थीटा को 90 डिग्री बनाना है, इसका मतलब क्या हुआ, यहां पे मुझे इस, इसको एक सीधी लाइन बनानी, इसको एक सीधी लाइन बनानी मतलब क्या हुआ, ये 90 डिग्री जब बन सकता है बच्चों जब ऐसे इसको अपन बढ़ाते हुए आएंगे, है ना, एंगल बढ़ता जाएगा, क्योंकि थीटा जैसे जैसे 90 के पास जाता जाएगा ना तो एंगल बढ़ता जाएगा। तो जब इसको आप ऐसा आगे बढ़ाते जाओगे बढ़ाते जाओगे बढ़ाते जाओगे तो ये यहां जाएगा ना, तो ये यहां पे आएगा तभी तो ये 90 बनेगा वापस एक स्ट्रेट लाइन, समझ गए बात को। क्योंकि जैसे यहां पे मान लो 30 है, इसको थोड़ा आगे ले जाओगे तो आपके पास 45 बनेगा, थोड़ा आगे ले जाओगे तो 60 बनेगा, इसको पूरा इसके ऊपर ले आओगे तो कितना बन जाएगा, 90 डिग्री बन जाएगा। समझा आप लोग मेरी बात को। तो साइन 90 डिग्री क्या होता है, पी बाई एच। अब पी बाई एच होता है तो समझना पी तो पी है, है ना ये, लेकिन एच भी उस कंडीशन में कितना होगा, पी होगा, क्योंकि ये एच भी ऐसे खड़ा हो जाएगा बिल्कुल इसके जैसा सिंपल ऐसा बन जाएगा, तभी तो आपके पास ये एच भी कितना बनेगा, पी बनेगा। और जब भी ये आपके पास एंगल कितना बनेगा, 90, तो पी से पी कैंसिल आउट हो जाता है बच्चों, आंसर कितना बचता है आप लोगों के पास में, एक। समझे क्या मेरी बात को।
तो इसीलिए यहाँ पे ये जो वैल्यू होती है ये आपको इस टाइप में फिजिकली मिलती है। समझ गए मेरी बात को? तो मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाने की कोशिश करी है, ठीक है, क्लियर चीज। अब आगे देखते हैं चीज को कि ये तो बात था कि यार हमने कंसेप्ट को सीखा था ना, लेकिन हमारे पास एग्जाम में तो इनसे मतलब नहीं है, है ना। एग्जाम में तो आपको डायरेक्ट वैल्यू भी याद होनी चाहिए। तो मैं आपको डायरेक्ट वैल्यू बनाने के तरीके भी बता देता हूं, समझना चीज को ध्यान से। मैं आपको डायरेक्ट वैल्यू बनाने के तरीके भी एक बार बता देता हूं, ठीक है। तो अब आपको होगा क्या बच्चों, ये छह चीजें लिखी हुई होगी आपके पास, साइन, कोस, टेन, कोट, सेक और कोसेक, और ये आपके पास लिखा होगा जीरो, तीस, पैंतालीस, साठ और नब्बे। आपको इसको डायरेक्ट रटना है। अब डायरेक्ट रटना है या एग्जाम में बनाना है, आपको ऐसे टीचर्स बोलेंगे कि यार आप क्या करना, बोर्ड के पेपर होंगे ना उसमें पीछे जाके बना लेना, लेकिन हम इसको डायरेक्ट यहीं पे याद कर लेंगे, समझने की कोशिश करेंगे ना तो चीज आपके माइंड में एकदम कैच हो जाएगी, ठीक है। तो आपको कहीं पे लिखने की जरूरत नहीं, केवल यहां पे समझना, चीज अपने आप क्लियर हो जाएगी, ठीक है। ध्यान देना, ध्यान देना चीज पे। यहां पे लिखना बच्चों, इस साइन की वैल्यू निकाल रहा हूं अभी, है ना। यहां लिखना जीरो, यहां पे वन, ये टू, थ्री और फिर फोर, काउंटिंग लिखनी केवल। क्या लिखा अपन ने, जीरो, वन, टू, थ्री और फोर, ठीक है। अब यहां पे क्या, <clears throat> ये जीरो बाय वन, ये zero one two three four, अगर अपन यहां पे अंडर रूट लगा देंगे, ये आपका होता है देखो जीरो, ये होता है वन बाई टू, ये होता है बच्चों वन अपॉन रूट टू, ये होता है आपका रूट थ्री बाई टू और ये होता है आपका वन, ठीक है। तो ये आप लोगों ने लिख दिया <clears throat> zero one by two, one by root two, root three by two और वन। इसको बना देते हैं अपन, यहां पे भी डिवाइड बाय फोर, यहां पे भी डिवाइड बाय फोर, यहां पे भी डिवाइड बाय फोर, यहां पे भी डिवाइड बाय फोर और यहां पे भी बच्चों डिवाइड बाय फोर, ठीक है। अब ध्यान से समझना चीज को, आप लोगों को क्या करना, वापस बोल रहा हूं, साइन की जैसे ही वैल्यू निकालनी ना, तो आप लोग यहां पे सीधा सीधा काउंटिंग जमा देना। पहले zero one two three four लिखा है ना, उसके बाद सभी को फोर से डिवाइड कर देना। क्या बोला मैंने बच्चों कि पहले zero one two three four counting लिखना, उसके बाद सभी को आप लोग फोर से डिवाइड करा देना, ठीक है। सभी को फोर से डिवाइड करा, अब आप लोग इनका रूट ले लेना, इन सभी को फोर से डिवाइड करा के क्या ले लेना आप लोग, इनका रूट ले लेना। अगर आप लोग इसका रूट लेते हो ना तो होगा क्या समझना, जीरो बाय फोर करूंगा तो जीरो बाय फोर क्या होता है बच्चों, जीरो होता है, तो जीरो आपके पास यहां आ जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, जीरो। समझ गए मेरी बात को, ठीक है। अगर मेरे पास यहाँ पे वन बाय फोर था तो आपको पता है वन का रूट तो कितना वन, और फोर का रूट निकालोगे तो कितना आ जाएगा बच्चों आप लोगों के पास में टू आ जाएगा। समझ गए। वापस अगर मैंने यहाँ पे टू बाय फोर करा तो टू बाय फोर तो कट के आपके पास वन बाई टू बन रहा है, है ना, क्योंकि टू वन जा टू वन जा टू, टू टू जा कितना फोर, तो आप लोग बोलोगे वन का तो वन और टू का रूट नहीं निकाल सकते, तो इसीलिए कितना आ जाएगा बच्चों आप लोगों के पास में रूट टू, ठीक है। वापस थ्री बाय फोर कराएंगे तो थ्री का रूट नहीं निकाल सकते, तो बच्चों कितना रूट थ्री, और फोर का रूट कितना आ जाएगा बच्चों आप लोगों के पास में टू। समझ गए। उसके बाद फोर बाय फोर कराएंगे तो वन बन रहा है, और वन का कितना होता है वन ही होता है। समझ गए मेरी बात को। तो आज के बाद से आपको मैंने ये साइन की टेबल निकालना सिखा दिया, इस साइन का प्रैक्टिकल कैसे बना था वो भी सिखा दिया। अब मैं इसको आप लोगों को डायरेक्ट याद कराना सिखाता हूं, ठीक है। मेरे साथ साथ बोलोगे आप लोग, ठीक है। पहले एक बार वापस बोल रहा हूं, ये बना कैसे था बच्चों, अपन ने क्या करा zero one two three four लिख दिया, है ना। Zero one two three four लिखने के बाद उन सभी को फोर से डिवाइड करा दिया। पहले zero one two three four लिख दिया, उसके बाद सभी को फोर से डिवाइड करा दिया, ठीक है। समझ पा रहे हो ना चीज को, सभी को फोर से डिवाइड करा दिया। फिर उसके बाद सभी का रूट ले लिया, इसका भी रूट, इसका भी रूट, इसका भी रूट, इसका भी रूट, इसका भी रूट। तो आपके पास जीरो बाय फोर कितना बन गया जीरो, ये आपके पास वन बाय फोर कितना बन गया बच्चों, वन का वन, फोर का कितना टू, ये टू बाई फोर था तो टू बाई फोर मतलब कट रहा था वन बाई टू, तो वन का वन वापस टू का कितना रूट टू, ठीक है। ये थ्री बाई फोर था, थ्री का कितना रूट थ्री, फोर का कितना बच्चों टू, और ये फोर बाई फोर था, फोर बाई फोर कितना वन, इसलिए यहाँ पे कितना लिख दिया वन। समझ गए मेरी बात को, ठीक है। लेकिन अब आपको ये चीज बिल्कुल ओरल आनी चाहिए, तब आप लोगों को ये चीज समझ में आएगी कि हाँ यार हमको बिल्कुल ओरल निकालना सीखना है। ओरल मतलब ये वैल्यू आपको डायरेक्ट याद होनी चाहिए। तो मैं आप लोगों के सामने एक बार इसको बोलूंगा, आप लोग भी मेरे साथ साथ बोलते हुए चलना। ये zero one by one by root two था, ये रूट थ्री बाई टू, और यहाँ पे कितना था बच्चों वन था, ये आपके पास वन, ठीक है। ओके, <clears throat> समझ में आ रही क्या चीज, कमेंट करते जाओ। ओके, अब ध्यान देना बच्चों चीज को, समझते हैं इसको। मैं आपको बोलूं कि भैया साइन जीरो डिग्री क्या होता है, मेरे साथ साथ बोलते हुए चलना है ना, हाँ मन में, ठीक है। साइन जीरो डिग्री कितना बच्चों जीरो, साइन जीरो डिग्री कितना जीरो, साइन थर्टी डिग्री कितना बच्चों one upon two, sine zero degree zero, sine thirty degree कितना वन अपॉन टू, साइन जीरो कितना था बच्चों जीरो, और साइन थर्टी डिग्री कितना वन अपॉन टू, ठीक है। आगे साइन फोर्टी फाइव डिग्री कितना बच्चों one upon root two, sine forty five कितना one upon root two, sine thirty कितना था one upon two, sine zero कितना था जीरो, है ना, समझ पा रहे हो बात को। तो sine zero zero, sine thirty one by two, sine forty five कितना वन अपॉन रूट टू, याद हो गई चीज। Sine zero zero, sine thirty one upon two, sine forty five कितना वन अपॉन रूट टू, साथ साथ बोलते हुए चलना, ठीक है। आगे अगर मैं साइन सिक्सटी की बात करूं, ये तीनों तो याद हो गया, ये तो बहुत इजी है कि साइन नाइनटी कितना होता है वन और साइन सिक्सटी कितना होता है रूट थ्री बाई टू, तो साइन सिक्सटी कितना root three by two, sine sixty कितना रूट थ्री बाई टू और साइन नाइनटी कितना वन। क्लियर है चीज। साइन जीरो जीरो, फिर वन बाई टू, फिर आपके पास वन बाई रूट टू, फिर आपके पास रूट थ्री बाई टू और फिर कितना वन। यहां तक की चीज क्लियर। अब आगे देखते हैं, अगर मैं कोस की बात करूं ना तो ध्यान रखना ये जो कोस होता है ना, ये आप इसको यहां से स्टार्ट कर दो। अब इसको यहां से ऐसा क्यों स्टार्ट करते हैं उसका मैं आगे जाके आपको चीज बताऊंगा कि ऐसा क्यों होता है, ठीक है। तो अगर मान लो मैं इसको यहां से स्टार्ट करूं तो ये कितना हो जाएगा बच्चों वन, ये कितना हो जाएगा आपके पास रूट थ्री बाई टू, है ना, ये कितना हो जाएगा आपके पास वन अपॉन रूट टू। ऐसा क्यों होता है इसका भी डिस्क्रिप्शन मैं आपको अभी दूंगा थोड़ी सी देर में, केवल आप लोग पढ़ते हुए चलो, ठीक है। ये आपके पास रूट थ्री बाई टू, ये आपके पास वन बाई रूट टू, ये कितना आ जाएगा बच्चों वन अपॉन टू और ये कितना आ जाएगा जीरो। समझ गए क्या आप लोग मेरी बात को कि साइन के टेबल तो आप लोगों को बिल्कुल रट लेनी पूरी चीज कि zero one by two root one by root two root three by two और वन, है ना। उसके बाद अगर कोस चाहिए तो इसको रिवर्स कर देना, इसको यहां से रिवर्स, ठीक है, इसको यहां से रिवर्स, ठीक है। अब इसको याद रखने का तरीका मैं आप लोगों को और बता दूं कि हमेशा क्या होता है कि जो साइन और कोस होते हैं ना बच्चों, जो साइन और कोस होता है आपके पास, जो साइन थीटा और कोस थीटा होता है, वो एक, दोनों एक दूसरे में अगर 90 डिग्री बन रहा हो कहीं, अगर दोनों का सम, इन दोनों का सम क्या हो एंगल का, ये जो थीटा वन है, है ना, यहां पे लिख देता हूं देखो, अगर आपके पास साइन थीटा वन है और आपके पास एक कोस थीटा टू है, ठीक है, अगर इस थीटा वन और थीटा टू का सम 90 डिग्री बन रहा हो, अगर इस थीटा वन और थीटा टू का सम कितना बन रहा होगा बच्चों 90 डिग्री, मतलब यहां पे वाला एंगल और यहां पे वाला एंगल अगर दोनों का सम 90 डिग्री बन रहा होगा तो उस कंडीशन में ये दोनों आपस में क्या होता है बराबर होता है। ऐसा क्यों होता है उसका रीजन अपन थोड़ी देर में समझेंगे, अभी ध्यान रखना।
कि जो पड़ोसी पड़ोसी आपके पड़ोसी पड़ोसी कौन, साइन और कोस, है ना, ये टेन और कोट और एक ये सेक और कोसेक, समझ गए बेटा। तो जो पड़ोसी पड़ोसी होते हैं उनका सम अगर 90 डिग्री बन रहा हो तो वो दोनों हमेशा आपस में इंटरचेंज होते हैं, मतलब दोनों की वैल्यू आपस में बराबर होती है। ऐसा क्यों होता है इसको पांच दस मिनट बाद समझेंगे, केवल अभी टेबल को समझते हैं। तो साइन थीटा वन किसके बराबर होगा बच्चों, कोस थीटा टू के, ठीक है। अगर थीटा वन और थीटा टू का सम दोनों नब्बे डिग्री होगा तभी ये कंडीशन बनेगी। जैसे अगर मैं आप लोगों को बोलूं कि यार साइन थर्टी डिग्री और एक कोस सिक्सटी डिग्री है ना, तो आप लोग क्या बोलोगे, यहां पे देखना इस थर्टी और सिक्सटी का सम कितना बन रहा है बच्चों, नाइंटी। थर्टी डिग्री और सिक्सटी डिग्री का सम कितना बन रहा है, नाइंटी डिग्री। तो जहां पे ये थीटा वन और थीटा टू पड़ोसी पड़ोसी मतलब sine cos tan cot sec cosec, तो जहां पे पड़ोसी पड़ोसी के थीटा वन और थीटा टू का सम अगर 90 डिग्री बन रहा होगा तो उस कंडीशन में ये दोनों पड़ोसी की वैल्यू आपस में क्या होगी, सेम होगी, समझ गए। तो जैसे आपको बोला साइन थर्टी कितना वन अपॉइंट टू, तो ये कोस सिक्सटी भी कितना होगा बच्चों, वन अपॉइंट टू। ऐसा क्यों होता है समझेंगे, केवल अभी याद रखना ना। तो यहां पे देखना आप लोग कोस सिक्सटी कितना है आप लोगों के पास वन अपॉइंट टू और साइन थर्टी कितना था वन अपॉइंट टू, समझ गए मेरी बात को, ठीक है। अब इसको याद रखने का तरीका कैसे होगा समझना। जैसे आप लोगों को मैंने बोला कि यार भैया आप हमको कोस थर्टी डिग्री की वैल्यू बताओ, मैंने आपको पूछा कोस थर्टी डिग्री की वैल्यू बताओ, तो आप लोगों के माइंड में तो क्या है, हमको केवल साइन की टेबल याद है, केवल आप लोगों को साइन की टेबल याद रखनी है, बाकी की ये सभी चीजें अपने आप याद होती जाएगी, समझ गए। तो अगर मैं इसकी बात करूं ना तो आप क्या बोलोगे कि यार मैंने आपको पूछा कोस थर्टी डिग्री, तो आपके दिमाग में क्या स्ट्राइक करना चाहिए, ध्यान देना जो चीज समझा रहा हूं एग्जाम में वैसे ही करेंगे कि आपके दिमाग में क्या क्लिक होना चाहिए कि यार कोस थर्टी पूछा ना, इसका मतलब क्या, वो कोस थर्टी नहीं पूछा, हम इसको काटेंगे। क्यों काटेंगे, क्योंकि हमने क्या सीखा भैया, केवल हमने साइन थीटा की वैल्यू निकालना सीखा। तो हम क्या बोलेंगे कि यार जब भी कोस थर्टी पूछे ना तो कोस थर्टी नहीं पूछा, हमको एक तरह से क्या पूछा, साइन सिक्सटी पूछा। क्योंकि मैंने आपको क्या बोला, जब इन दोनों का सम 90 डिग्री होगा ना, जब ये दोनों वैल्यू आपस में क्या होगी, सेम होगी। अगर आपस में सेम होगी तो जब भी आपको बोले कोस थर्टी चाहिए तो दिमाग में क्या स्ट्राइक करना, इसको मैं नाइंटी से घटा दूंगा, नाइंटी माइनस थर्टी मतलब इसका मतलब क्या, मुझे साइन सिक्सटी पूछा, समझ गए। तो साइन सिक्सटी क्या होता है बच्चों, रूट थ्री बाई टू। तो आप लोग क्या बोलोगे, हाँ भैया कोस थर्टी भी कितना, रूट थ्री बाई टू, समझ गए क्या आप लोग मेरी बात को, ये कोस थर्टी आपका रूट थ्री बाई टू, clear है चीज। वापस बोलता हूं, मैं आप लोगों को बोलूं कि यार है ना, मेरे को आप लोग कोस जीरो डिग्री की वैल्यू बताओ। मैं आपको बोलूं कि भैया मेरे को कितना बताओ कि कोस जीरो डिग्री की वैल्यू, तो आप क्या बोलोगे कि यार सर कोस जीरो डिग्री पूछा आपने, लेकिन हमको तो कोस की टेबल याद ही नहीं है, हमको तो याद किसकी है बच्चों टेबल, केवल साइन की टेबल याद है, ठीक है। अब अगर मुझे केवल साइन की टेबल याद है तो मैंने आपको क्या बोला कि जो पड़िया, पड़ोसी पड़ोसी होते हैं ना, उन दोनों का सम नब्बे डिग्री होता है, तो दोनों आपस में सेम वैल्यू देते हैं। तो आप क्या बोलोगे कोस जीरो पूछा, तो आपके दिमाग में क्या स्ट्राइक करेगा, नहीं यार इसको काट देता हूं, दोनों का सम नब्बे बनना चाहिए, इसका मतलब साइन कितना नब्बे डिग्री, वही तो आपका कोस जीरो होगा। तो आप क्या बोलोगे साइन नब्बे डिग्री, साइन नब्बे डिग्री कितना वन, मतलब कोस जीरो भी कितना हुआ वन हुआ। समझ गए कि आप लोग मेरी बात को, इसीलिए हम इसको रिवर्स लिखते हैं, ठीक है। और ऐसा भी बराबर क्यों होता है उसका जवाब भी मैं आपको दूंगा बहुत जल्दी, ठीक है। क्लियर चीज यहां तक कि वापस मैं आप लोगों को पूछूं, मान लो कि यार मुझे कोस 90 डिग्री की वैल्यू बताओ, तो आप लोग क्या बोलोगे कोस 90 डिग्री, नहीं कोस 90 तो हमको आता ही नहीं, हमको तो क्या आता है साइन जीरो आता है, और साइन जीरो कितना होता था बच्चों जीरो, इसका मतलब कोस 90 भी कितना हुआ जीरो। यहां तक की चीज क्लियर है क्या? ऐसा कोई शख्स जो नहीं समझ पाया हो तो मुझे एक बार कमेंट करके बता दो, तो मुझे पता चले कि हाँ आप चीज समझ पा रहे हो या नहीं समझ पा रहे हो ना चीज को।
अरे हाँ या ना बोल दो यार। ओके आगे देखते हैं चीज को। तो ये वाली चीज आप लोग समझ चुके हो यहां तक की, ठीक है। तो हमको याद रखना है केवल साइन की वैल्यू बच्चों, वापस बोल देता हूं, साइन की वैल्यू याद रखो कि zero one, one by root two, root three by two और, ठीक है वन, ठीक है, zero one by two, one by root two, root three by two और वन, ठीक है। अब आपको कोस चाहिएगा तो आप क्या करोगे, इसको इंटरचेंज करा दोगे। तो वापस बोल देता हूं, मैंने आपको पूछा कि भैया कोस सिक्सटी बताओ, तो दिमाग में क्या स्ट्राइक करेगा, नहीं कोस सिक्सटी नहीं पूछा, हमको साइन थर्टी पूछा, क्योंकि दोनों का सम नब्बे बनना चाहिए। तो साइन थर्टी कितना होता था वन बाई टू, इसका मतलब कोस सिक्सटी भी कितना वन बाई टू। यहां तक की चीज क्लियर। अब आगे देखते हैं, अगर मैं आप लोगों को पूछूं कि यार मेरे को टेन थीटा बताओ, है ना, तो अब आपके पास होगा क्या समझना, दिमाग में चीज क्लियर करनी चाहिए, एकदम दिमाग में स्ट्राइक करना। ये टेबल को हम एग्जाम में पीछे जाके बनाएंगे नहीं, अपने आप सीखेंगे इसको, है ना, चाहे इसमें हमको पंद्रह मिनट ज्यादा लगे लेकिन चीज सीखेंगे। कि मैंने आपको बोला टेन जीरो डिग्री, तो आपने एक फॉर्मूला पढ़ा था क्या कि टेन जीरो डिग्री मतलब मैं sine zero degree divide by cos zero degree लिख दूं क्या, क्योंकि टेन थीटा क्या होता है बच्चों, साइन अपॉन कोस होता है ना। तो जब टेन आपका साइन अपॉन कोस होता है तो क्या आप ऐसा बोल सकते हो कि थीटा की जगह जीरो है तो यहां पे भी जीरो लिख दूं और यहां पे भी क्या लिख दूं, जीरो लिख दूं, है ना। तो अब दिमाग में क्लियर करना चाहिए, दिमाग में क्या क्लियर करना होना, क्लियर होना चाहिए कि यार साइन जीरो डिग्री तो हमको पता है जीरो होता है, साइन जीरो कितना होता है, जीरो होता है। और अगर मैं कोस जीरो की बात करूं, साइन जीरो तो कितना होता है बच्चों, जीरो होता है। और अगर मैं आप लोगों के पास में कोस जीरो की बात करूं, अगर मैं आप लोगों के पास कोस जीरो की बात करूं तो मैं कोस जीरो की बात नहीं कर रहा हूं, मैं किसकी बात कर रहा हूं, साइन नब्बे की, है ना, क्योंकि दोनों का सम नब्बे पे ये इंटरचेंज होते हैं। तो साइन नब्बे के, साइन नब्बे कितना होता है वन, तो जीरो बाय वन कितना होता है बच्चों, जीरो बाय वन जीरो, तो यहां पे कितना आ जाएगा आप लोगों के पास में जीरो। समझ गए, क्योंकि न्यूमरेटर में अगर जीरो होता है तो हमेशा उसका आंसर कितना आता है, जीरो आता है। क्लियर है चीज, ठीक है। अब आप लोग वापस <clears throat> मेरे साथ साथ इस टेन थर्टी को सोचना ना, दिमाग लगाना। अगर मैं आप लोगों को पूछूं कि यार मेरे को टेन थर्टी बताओ, मैं आप लोगों को क्या पूछूं, मुझे टेन थर्टी बताओ, तो आप लोगों के दिमाग क्या क्लियर करेगा कि यार भैया हमारे पास टेन थर्टी चाहिए, इसका मतलब सर क्या करेंगे, sine thirty upon cos thirty करते हैं क्या, क्योंकि टेन थीटा क्या होता है, sine theta upon cos theta होता है ना। तो जब टेन थीटा आपका sine theta upon cos theta होता है तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि यहां पे थर्टी तो यहां पे भी थीटा थर्टी डिग्री, यहां पे भी थीटा कितना थर्टी डिग्री कह सकता हूं। तो ये साइन अपॉन कोस हो गया। अब दिमाग में क्या आएगा कि साइन थर्टी कितना सीखा, वन अपॉन टू सिखाना कह सकता हूं। अच्छा कोस थर्टी, कोस थर्टी चाहिए क्या हमको, नहीं चाहिए भैया, कोस थर्टी तो से तो काम ही नहीं है, हमको तो केवल साइन से काम है। तो कोस थर्टी क्या होगा बच्चों, जो किसका मान होगा, साइन सिक्सटी की वैल्यू होगी, वही तो आपके पास कोस थर्टी की वैल्यू होगी। और साइन सिक्सटी कितना होता था बच्चों, रूट थ्री बाई टू होता था क्या, root three by two, two से टू खत्म, इसका मतलब ये कितना आ जाएगा आप लोगों के पास में वन अपॉन रूट थ्री। समझे क्या आप लोग मेरी बात को? तो इस तरीके से आपको बनाना सीखना है, तब आप लोग चीज को बना पाओगे, अच्छे से कर पाओगे। समझ गए मेरी बात को, ठीक है। अब मैं इसको आपको ओरल बनाना सिखा रहा हूं। जैसे टेन थीटा था, मेरे साथ साथ में दिमाग लगाना, टेन थीटा था, इमेजिन करना, टेन थीटा क्या होता है बच्चों, sine theta upon cos theta होता है क्या, ये होता है ना sine theta upon cos theta, okay.
अब आपको पता है कि टेन जीरो डिग्री चाहिए मुझे, तो टेन जीरो क्या होगा, sine zero upon cos zero, है ना। अब दिमाग में क्या क्लियर, अ, क्या आएगा कि यार साइन जीरो कितना होता था सर, जीरो होता था, तो साइन जीरो की जगह ऊपर जीरो लिख दिया। फिर मैंने देखा नीचे कितना है कोस जीरो, और लेकिन कोस जीरो तो चाहिए नहीं, कोस जीरो मतलब क्या साइन नब्बे पूछा, क्योंकि दोनों का सम नब्बे पे इंटरचेंज होते हैं, तो साइन नब्बे पूछा। अच्छा साइन नब्बे कितना होता है आप लोगों के पास में एक, तो जीरो डिवाइड बाय वन, दिमाग में स्ट्राइक करना चाहिए जीरो डिवाइड बाय वन, इसका मतलब आंसर कितना जीरो, समझ गए। वापस मैं आपको पूछूं कि टेन थर्टी डिग्री, तो दिमाग में क्या आएगा कि यार सर टेन थर्टी डिग्री पूछा है ना, इसका मतलब क्या हुआ, टेन क्या होता है साइन अपॉन कोस होता है, टेन थीटा क्या होता है बच्चों साइन अपॉन कोस होता है, तो टेन थर्टी डिग्री इसका मतलब क्या हुआ साइन थर्टी डिग्री, ऐसा इमेजिन करते हुए चलना, sine thirty degree divide by कितना कोस थर्टी डिग्री, क्योंकि एग्जाम में टेबल नहीं बनानी, हमको फास्ट सीखना है ना, तो sine thirty degree divide by cos thirty degree. अच्छा साइन थर्टी डिग्री कितना वन अपॉइंट टू हो रहा है, समझ पा रहे हो ना बात को। ओके कोस थर्टी पूछा है तो क्या याद करोगे, नहीं साइन सिक्सटी पूछा है, साइन सिक्सटी कितना root three by two, two से टू कैंसिल, कितना बचेगा वन अपॉइंट रूट थ्री, ठीक है। वापस इमेजिन करते चीज को ध्यान देना, मैं आपको बोलूं कि भैया मेरे को टेन फोर्टी फाइव बताओ, मेरे को क्या बताओ टेन फोर्टी फाइव बताओ, तो आपके दिमाग में क्या आएगा कि यार टेन फोर्टी फाइव इसका मतलब क्या हुआ कि मैं ऐसा बोल दूं कि साइन फोर्टी फाइव डिवाइड बाई कितना कोस फोर्टी फाइव, कह सकता हूं कैसा, ठीक है। और कोस 45 को तो अपन 90 में से घटाएंगे तो ये भी कितना आ जाएगा साइन 45, ये तो वैसे ही कैंसिल हो गए, तो आंसर कितना वन। चाहे आप वैल्यू डालो one upon root two, one upon root two को डिवाइड करोगे तो भी आप लोगों के पास कितना आ जाएगा बच्चों वन आ जाएगा, समझ गए। और इसको मैं यहाँ पे वन लिख रहा हूँ बिल्कुल अलग से, ये आपके सबसे ज्यादा काम आने वाली वैल्यू, ठीक है। इसी से अपन आगे जाके आपको एग्जाम के पर्पज से ट्रिक भी बताएंगे। तो ये आपके पास कितना आ गया वन आ गया, क्लियर है चीज। अब आगे देखता हूं, मैं आपको बोलूं कि यार मेरे को टेन सिक्सटी डिग्री बताओ, अगर मैं टेन सिक्सटी पूछूंगा तो क्या बोलोगे बच्चों साइन अपॉन कोस होता है, है ना। टेन सिक्सटी कितना दिमाग में इमेजिन कराना, sine sixty upon cos sixty, sine sixty कितना बच्चों रूट थ्री बाई टू, है ना। कोस सिक्सटी मतलब कितना साइन थर्टी, तो वन अपॉन टू, टू से टू कैंसिल करा दे मैं, तो ये कितना आ जाएगा आप लोगों के पास में रूट थ्री बाई वन, मतलब कितना रूट थ्री, समझ पा रहे हो बात को, ठीक है। आगे अगर मैं इस टेन की बोलूं तो ये भी साइन अपॉन कोस, तो इस बार one upon zero, one upon zero मतलब क्या होता है इंफिनिटी, या फिर उसको आप लोग बोलते हो नोट डिफाइंड, ठीक है, ध्यान रखना इसको अपन क्या बोलते हैं नोट डिफाइंड। क्लियर है चीज, समझ गए बात को, है ना। तो ये zero one upon root three, ये आपका वन, ये रूट थ्री और ये कितना नोट डिफाइंड, ठीक है, यहां तक की चीज क्लियर। अब आगे मैं कोट की बात करता हूं, तो मैंने आपको बोला कि ये पड़ोसी पड़ोसी क्या होते हैं बच्चों, आपस में 90 डिग्री के सम में इंटरचेंज होते हैं और आपको सेम वैल्यू देते हैं ना। तो सेम वैल्यू देते हैं तो आप क्या बोलोगे यहाँ पे ये इंटरचेंज होंगे तो मतलब ये नोट डिफाइंड, नोट डिफाइंड को आप लोग आपकी बुक में इंफिनिटी लिखा हुआ होगा, तो उसी से मैं कर रहा हूं क्वेश्चन। ये आपका इंफिनिटी यहाँ पे है ना, ये आपका क्या आ जाएगा रूट थ्री यहाँ पे, क्योंकि इंटरचेंज करना है ना, ये आपका वन वन ही रहेगा, ये इधर आएगा तो वन अपॉन रूट थ्री बच्चों, और ये कितना हो जाएगा इधर जीरो डिग्री। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि जैसे मैं आप लोगों को पूछूं कि यार है ना कोट थर्टी डिग्री बताओ, तो मैं आपको क्या पूछूं बच्चों कोट थर्टी डिग्री बताओ, तो आपके दिमाग में क्या स्ट्राइक होगा, कोट थर्टी नहीं पूछा, हमको क्या पूछा टेन सिक्सटी डिग्री, और टेन सिक्सटी होता है रूट थ्री, टेन सिक्सटी कितना होता है बच्चों रूट थ्री है ना, याद रखना। तो यहाँ पे टेन सिक्सटी पूछा, इसका मतलब कोट थर्टी की वैल्यू कितनी हो जाएगी रूट थ्री। ऐसा आप लोगों के दिमाग में स्ट्राइक करनी चाहिए चीज, तब आप लोग इसको अच्छे से समझ पाओगे, ठीक है।
अरे समझ पा रहे हो ना बात को? ये टेबल आप लोगों को किसी भी हालत में आनी चाहिए, ध्यान रखना, बाकी आपको मजा नहीं आएगा क्वेश्चन करने में। अब आगे बात करते हैं अपन सेक थीटा। अच्छा सेक तो इजी सी चीज है ना, सेक मतलब क्या होता है बच्चों, कोस का उल्टा ही तो होता है। कोस का उल्टा कराऊंगा तो सेक मिल जाएगा। अगर कोस का उल्टा कराता हूं तो यहाँ पे वन अपॉन वन है, इसका रिवर्स कराएंगे बच्चों तो ये भी कितना हो जाएगा, वन अपॉन वन हो जाएगा क्या, ठीक है। इसके क्लास नोट्स मिल जाएंगे आपको वापस। अगर मेरे को सेक थर्टी चाहिए तो कोस थर्टी का रिवर्स करा दूं, कोस थर्टी कितना था बच्चों, रूट थ्री बाई टू, इसका उल्टा कराऊंगा तो ये कितना हो जाएगा, टू बाई रूट थ्री हो जाएगा क्या, समझ पा रहे हो बात को, ठीक है। वापस मैं आपको बोलूं सेक 45 डिग्री तो आप क्या बोलोगे, कोस 45 का उल्टा, कोस 45 क्या होता था, जो साइन 45 होता था, तो ये भी कितना हो जाएगा आपके पास वन अपॉन रूट टू का उल्टा मतलब रूट टू डिवाइड बाई कितना, वन हो जाएगा, समझ गए। आगे मैं आपको बोलूं कि यार मेरे को कोस सिक्सटी, सॉरी सेक सिक्सटी बताओ, तो आप क्या बोलोगे, सेक सिक्सटी कैसे मिलेगा बच्चों, जब कोस सिक्सटी का उल्टा कराएंगे, है ना, और कोस सिक्सटी कितना होता है वन अपॉन टू, जो साइन थर्टी था उसका उल्टा कराएंगे तो ये कितना हो जाएगा बच्चों आप लोगों के पास में टू बाई वन, ठीक है। उसके बाद मैं आपको बोलूं सेक 90 बताओ, तो आप क्या बोलोगे, कोस 90 का उल्टा, कोस 90 का उल्टा मतलब कोस 90 कितना था, जीरो बाय वन। अगर जीरो बाय वन का मैं रिवर्स कराऊंगा ना बच्चों तो ये आपके पास वन अपॉन जीरो बनेगा, और वन अपॉन जीरो को अपन नोट डिफाइंड मतलब आप लोग यहाँ पे क्या लिख दोगे, इन्फिनिटी। समझ गए बात को। अब आपको कोसेक चाहिए तो कोसेक क्या होता है बच्चों, साइन का उल्टा, साइन का उल्टा होता है मतलब साइन जीरो है, तो ये जीरो बाय वन ये भी कितना हो जाएगा आपके पास इन्फिनिटी। ये जीरो बाय वन है, इसका रिवर्स कराएंगे तो वन अपॉन जीरो मतलब कितना इन्फिनिटी, या फिर आप देखो ये इन्फिनिटी यहाँ आ गया है ना, तो सेक और कोसेक भी नाइंटी डिग्री में चेंज होंगे। वापस अगर मैं आपको बोलूं कोस के बारे में, <clears throat> सॉरी कोसेक थर्टी डिग्री के बारे में, तो कोसेक थर्टी कितना, साइन थर्टी का रिवर्स, तो ये आपका टू बाय वन है ना। मैं आपको बोलूं कि कोसेक फोर्टी फाइव तो ये वन अपॉन रूट टू था, इसका उल्टा कराओगे तो रूट टू बाय वन, ये आपका रूट थ्री बाई टू था, इसका डिवाइड कराओगे तो टू बाई रूट थ्री, और ये वन था, वन अपॉन वन कितना वन। यहां तक की चीज क्लियर है क्या? तो ये आपके ट्रिग्नोमेट्रिक एंगल्स की टेबल थी, ये आप लोग समझे हो या नहीं समझे हो? अगर नहीं समझे हो बच्चों तो मैं एक बार आपको वापस से एक्सप्लेन कर दूंगा। एक बार वापस से इसको एक्सप्लेन करना है क्या, कमेंट कर दो। अरे बोलो बोलो यार, चलो ठीक है वापस समझ लेते हैं इसको। अब मैं इसको आप लोगों को बिल्कुल ओरल बता रहा हूं, बिल्कुल अच्छे से कॉन्सेंट्रेट करना, बहुत काम आएगी चीज, ठीक है। वापस हमारे पास एंगल क्या क्या होते हैं, जीरो तीस पैंतालीस साठ नब्बे, zero thirty forty five sixty ninety. बोलो वापस से, बोलो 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 फटाफट साथ साथ में, zero thirty five, zero thirty forty five sixty ninety है ना, जीरो थर्टी फोर्टी फाइव सिक्सटी और नाइनटी, क्लियर है चीज। उसके बाद ट्रिग्नोमेट्री में क्या क्या होता था, sine cos tan cot sec cosec, ठीक है। अब साइन की वैल्यू हमको डायरेक्ट रटनी, क्या रटनी बच्चों, जीरो साइन जीरो कितना जीरो, साइन थर्टी कितना one upon two, sine forty five कितना one upon root two, sine आपके पास सिक्सटी कितना रूट थ्री बाई टू, और साइन नाइनटी कितना बच्चों आप लोगों के पास में वन। क्लियर है चीज। अब मैंने आपको बताया कि भैया अगर कोस चाहिए ना तो केवल आपको साइन की वैल्यू को रटना है। कोस क्या होगा, साइन और कोस, टेन और कोट, सेक और कोसेक, जो आपके पड़ोसी पड़ोसी है उन दोनों का सम अगर 90 डिग्री होता है तो वो दोनों हमेशा एक दूसरे के अंदर सेम वैल्यू देते हैं। यही तो मैंने आप लोगों को बताया है ना। ये क्यों देते हैं इसका एग्जांपल मैं अभी आपको पांच मिनट बाद दे दूंगा।
ठीक है। तो अब ध्यान देना चीज को, साइन और कोस था, अगर मैं को, मैं पूछूं आपको कोस जीरो तो आपके दिमाग में क्या आएगा बच्चों, कोस जीरो नहीं पूछा सर, साइन 90 पूछा, तो साइन 90 कितना वन, समझ गए। ऐसे मैं आपको बोलूं कोस 30 तो कोस 30 नहीं पूछा, आप क्या बोलोगे साइन 60 पूछा, साइन 60 कितना रूट थ्री बाई टू, समझ गए बात को ना। मैं आपको बोलूं कोस 45, वो दिमाग में क्या आएगा, नहीं भैया साइन 45, क्योंकि दोनों का सम 90 बन रहा है, तो वो कितना आ जाएगा वन अपॉन रूट टू। मैं आपको बोलूं कोस 60 तो क्या बोलोगे, नहीं साइन 30, मतलब कितना वन अपॉन टू। मैं आपको बोलूं कोस 90 तो आप क्या बोलोगे, नहीं साइन जीरो, इसका मतलब कितना जीरो, समझ गए। अब आपको टेन चाहिए तो sine upon cos, sine upon cos करा ये आया है ना, समझ गए, यहाँ पे साइन अपॉन कोस, तो ये दिमाग में चीज आनी चाहिए। अब मान लो एग्जाम में क्वेश्चन आया और आपके कहीं पे कोट 45 लिखा हुआ है, कहीं पे क्या लिखा हुआ है बच्चों कोट 45, तो आपके दिमाग में क्या आना चाहिए, कोट 45 मतलब क्या, या तो आप इसको डायरेक्ट ही बना दो, ये क्या होगा कोस 45 डिवाइडेड बाय कितना साइन 45, वहीं पे दिमाग में इमेजिन कर लेना ना। और कोस 45 क्या होता है बच्चों, जो साइन 45 होता है, तो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, इसका आंसर कितना आ जाएगा वन, ऐसे समझ गए बात को। तो आपको एग्जाम में ऐसे वैल्यू को बनाना है, ठीक है, क्लियर चीज। तो ये ट्रिग्नोमेट्री की टेबल है, ये टेबल आपको याद होनी चाहिए, तो आपके 8.2 के अंदर आधे क्वेश्चन इससे हो जाएंगे, आधे चीजें मैं आपको अभी और आगे कंसेप्ट सीखता है, ठीक है, क्लियर है चीज। हटा रहा हूं इस टेबल को। अब देखो ये जो टेबल थी ना, इसके अंदर आपके पास में ऐसा क्वेश्चन आता है कि यार सर ये चीज तो ठीक थी, पर आपने जो हमको बोला कि यार साइन और कोस जो है वो 90 डिग्री के सम में एक दूसरे के अंदर सेम वैल्यू देते हैं, तो ऐसा क्यों होता है उसके बारे में बात करते हैं, ठीक है, उसके बारे में बात करने की कोशिश करते हैं। जैसे अगर मान लो मैंने आपके सामने ये एक ट्रायंगल बनाया बच्चों ए बी और ये सी, है ना। अगर मैं इसको थीटा बरा, यहाँ पे एंगल 90 डिग्री मानता हूं, यहाँ पे मान लो मैं कोई थीटा मानता हूं 30 डिग्री, तो आपको पता है कि बच्चों ये कितना आएगा, ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम कितना होता है 180 डिग्री। तो जब ये आपका 90 था, ये आपका 30 था, तो 90 और 30 कितना बच्चों 120, तो ये जो आएगा ये आपके पास कितना आ जाएगा <clears throat> 60 degree आ जाएगा क्या। ये 90 और 30 कितना था 120, 120 और 60 कितना हो गया 180 डिग्री, ठीक है, समझ गए मेरी बात को। अब ध्यान देना, सपोज ये 30 था, इस 30 के सामने वाली चीज क्या कहलाएगी आपके पास परपेंडिकुलर, है ना। मैं अगर इस थीटा की बात कर रहा हूं, अभी मैं थीटा इज इक्वल टू कितने की बात कर रहा हूं बच्चों 30 डिग्री की। केवल आप लोग मेरी बात को समझते हुए चलना, बहुत प्यारी चीज है कि साइन और कोस दोनों सेम क्यों होता है 90 डिग्री के सम में। इस 90 के सामने वाले को बच्चों हाइपोटेनस मान लो, इसको अभी भूल रहा हूं ना, और ये आपका कितना हो जाएगा बेस हो जाएगा, ठीक है। अब आगे ध्यान देना, अगर मैं आप लोगों को बोलूं बच्चों की मेरे को साइन 30 डिग्री बताओ, तो साइन 30 डिग्री कितना पी बाई एच होता है, साइन 30 डिग्री कितना होता है बच्चों पी बाई एच, है ना। तो इस 30 डिग्री के लिए परपेंडिकुलर कौन सा था बच्चों, कहाँ गया, ये रहा परपेंडिकुलर आपका ए बी, तो साइन 30 डिग्री आपका ए बी डिवाइड बाय कितना, ये ए सी आ गया क्या, हाइपोटेनस यही तो था, ए बी ए सी आ गया। समझ गए मेरी बात को, क्लियर है चीज, ओके। अब मान लो मैं आपको बोलूं कि यार मेरे को तो कोस 60 डिग्री बताओ, मेरे को क्या बताओ कोस 60 डिग्री बताओ सपोज, है ना, ये तो साइन 30 था, आपने पी बाई एच करा, पी कितना था 30 डिग्री के रेस्पेक्ट में, यही तो था ए बी, एच कितना था बच्चों ए सी था। क्लियर है चीज? तो आपने sine 30 degree P by H से निकाल दिया, कितना आ गया A B divide by A C. समझ गए मेरी बात को? ओके। अब मान लो मैं आप लोगों को बोलूं कि भैया मेरे को तो थीटा 30 डिग्री नहीं चाहिए, हमको तो है ना कोस 60 डिग्री चाहिए। मैं आपको क्या बोलूं भैया, हमको क्या चाहिए, कोस 60 डिग्री। तो कोस 60 डिग्री क्या होगा बच्चों, बेस अपॉन हाइपोटेनस, यही तो होता है। कोस थीटा क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेनस। ओके, तो अगर बच्चों मैं ये थीटा मानता हूं 60 डिग्री, तो इस कंडीशन में परपेंडिकुलर तो ये हुआ है ना, 90 के सामने वाला क्या हुआ बच्चों हाइपोटेनस, और, और ये बचा हुआ क्या हो जाएगा बेस, है ना, क्योंकि 30 को नहीं देख रहा हूं, हमको अब की बार कोस 60 की वैल्यू चाहिए। तो कोस 60 की वैल्यू चाहिए तो बच्चों क्या हो जाएगा, 60 के सामने वाला परपेंडिकुलर है ना, ये 90 के सामने वाला हाइपोटेनस, बचा हुआ क्या हो जाएगा बच्चों बेस हो जाएगा, ठीक है। तो कोस 60 कितना बेस अपॉन हाइपोटेनस, तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि बेस कितना है बच्चों ए बी, ये बेस आपका कितना ए बी, समझ गए, और हाइपोटेनस कितना है बच्चों ए सी। आ रहा है क्या जादू समझ में, ए बी डिवाइड बाय कितना ए सी। तो अब हमने यहां पे क्या नोटिस करा भैया कि साइन 30 जो था ना वो कितना था A B divide by A C, है ना। कोस 60 डिग्री जो था बच्चों वो भी कितना था ए बी डिवाइड बाय कितना ए सी, यही तो था। तो जब आपने देखा कि भैया यहां पे भी A B divide by A C, यहां पे भी A B divide by A C, ऐसा जादू कब हुआ जब साइन और कोस दोनों सेम आ रहे हो, जब यहां पे इन दोनों एंगल का सम, ये 30 और 60 इन दोनों का सम कितना बन रहा होगा बेटा 90 डिग्री। जब इन दोनों का सम 90 डिग्री बन रहा होगा तभी तो ऐसा जादू हुआ कि ये साइन और कोस क्या आ गए बच्चों सेम आ गए। समझ गए मेरी बात को? इसीलिए हमारे पास कंक्लूजन क्या निकलता है बच्चों, यहां पे ये कंक्लूजन बड़ा जोरदार है, याद रखना। अगर साइन थीटा वन आपका कोस थीटा टू के बराबर है, अगर साइन थीटा वन बच्चों आपका कोस थीटा टू के बराबर है, और इससे आपके एग्जाम के अंदर बोर्ड में भी एक क्वेश्चन बनने के 200% चांस है। क्वेश्चन क्या होगा उसके बारे में अपन जब क्वेश्चन एक्सरसाइज करेंगे ना, जब ध्यान रखेंगे। तो समझ गए आप लोग मेरी बात को? यहाँ पे मैंने करा क्या कि जब साइन थीटा वन आपका कोस थीटा टू के बराबर है, मतलब साइन थर्टी अगर कोस सिक्सटी के बराबर है, तो वो कंडीशन जब भी हो सकती है बच्चों जब theta one plus theta two दोनों मिला के कितने के होने चाहिए 90 डिग्री के। ये वाला कंक्लूजन आपके बहुत काम का है, बोर्ड में आपके इससे क्वेश्चन बनेगा ही बनेगा, 200 परसेंटेज फिक्स है, ठीक है। तो ये थीटा वन थीटा टू दोनों का सम 90 डिग्री, तो ये आपके पास में सेम होता है। क्लियर है चीज? यहां तक की चीज में कोई समस्या है क्या? कोई दिक्कत नहीं, समझ गए आप लोग मेरी बात को? ऐसे आप लोग चाहो ना तो ये का ये अनुप्रयोग आप टेन पे भी कर सकते हो, कोट पे भी कर सकते हो। अगर आप लोग बोलो तो मैं आपको एक और समझा देता हूं, चलो टेन और कोट का भी समझा देते हैं, ठीक है। ये इसको थीटा सिक्सटी रहने देते हैं, ये थर्टी रहने देते हैं, ठीक है। अब मैं आप लोगों को मान लो टेन और कोट का समझा देता हूं बच्चों, ठीक है। ये सिक्सटी डिग्री था, अब मैं आपको टेन और कोट का समझा देता हूं। अगर मैं आप लोगों को बोलूं कि मुझे टेन थर्टी डिग्री चाहिए, है ना, तो टेन थीटा क्या होता है बच्चों, परपेंडिकुलर डिवाइड बाय बेस होता है क्या, है ना। जब थीटा आपका 30 डिग्री है तो परपेंडिकुलर कितना है बच्चों, ये वाला है आपके पास ए बी, और बेस कितना है बच्चों, ये वाला है, है ना, 90 के सामने वाला तो हाइपोटेनस हुआ। तो जब टेन थर्टी चाहिए तो परपेंडिकुलर डिवाइड बाय बेस होगा, तो परपेंडिकुलर कितना है बच्चों ए बी, तो यहां पे आप परपेंडिकुलर की जगह कितना लिखोगे बच्चों ए बी, है ना। समझ पा रहे हो ना बात को? ये तो करते करते अपने को तीन दिन हो गए यार, चौथा दिन आज।
उसके बाद बेस चाहिए डिवाइड में, तो बेस कितना है बच्चों बीसी, तो यहाँ पे आप डिवाइड में क्या लिख दोगे बीसी, समझ गए। अगर मैं आपको बोलूं कि नहीं भैया मेरे को तो कोट 60 डिग्री बताओ, तो आपके दिमाग में क्या स्ट्राइक करेगा कि सर अगर आप लोग, आप मेरे को बोलते हो कि कोट 60 बताओ, इसका मतलब क्या होगा सर 60 के सामने वाला ये परपेंडिकुलर होगा क्या? यही तो परपेंडिकुलर होगा, है ना। 90 के सामने वाला कितना होगा बच्चों हाइपोटेनस, ये कितना होगा बेस होगा, क्योंकि थीटा के सामने वाला ही तो परपेंडिकुलर होता है, समझ गए। ये आपका बेस होता है, ये आपका हाइपोटेनस। तो जब आपको कोट 60 डिग्री चाहिए ना, तो कोट 60 डिग्री क्या होगा बच्चों, टेन का उल्टा होता है, मतलब बी बाई पी होगा क्या, ये बी बाई पी, समझ गए। तो बी बाई पी मतलब बेस चाहिए बच्चों, तो यहाँ पे देखना कोट 60 डिग्री तो परपेंडिकुलर, तो ये बेस कितना आपके पास ए बी, तो ये आपके पास बेस कितना ए बी डिवाइड बाय कितना परपेंडिकुलर, 60 के लिए परपेंडिकुलर कितना है बच्चों बी सी। तो यहाँ पे आप एक जादू देखोगे, ये भी A B divide by B C, ये भी कितना A B divide by B C, है ना। ऐसा क्यों हुआ बच्चों, क्योंकि यहाँ पे थीटा 30 डिग्री था, यहाँ पे 60 डिग्री था। अगर इन दोनों का सम 90 डिग्री बन रहा होगा तो ये दोनों आपस में क्या होता है, इंटरचेंज होता है। समझ गए क्या आप लोग मेरी बात को? यहां तक की चीज अच्छे से क्लियर है क्या? अगर किसी इंसान को यहां तक की चीज समझ में नहीं आई हो तो एक बार मुझे कमेंट करके बता दो कि आप लोग समझ चुके हो ना यहां तक की चीज, क्योंकि आगे जो चीज बताना चाह रहा हूं वो और खतरनाक वाली चीज होगी, ठीक है। मैंने आपको स्टार्टिंग में बोल दिया था कि या तो आज आप कंसेप्ट बहुत जोरदार सीखोगे या आप बिल्कुल भूलोगे, ठीक है। तो हमको जोरदार कंसेप्ट सीखने, इसलिए थोड़ा सा खुद को मोटिवेट रखना ना कि हमको सीखना ही है किसी भी हालत में। तो आप लोग समझ गए यहां तक की चीज मेरी बात को कि मैं आपको क्या बोलना चाह रहा था, ठीक है। उसके बाद मैं आपको बहुत जोरदार चीज सिखाने वाला हूं जो आपके ज्यादातर इलेवेंथ में यूज आएगी ना, लेकिन टेंथ में भी हम उसका कुछ कुछ पोर्शन सीखेंगे, इसलिए हमको उसको सीखना जरूरी है। आज थोड़ा पावर ज्यादा लगाना पड़ रहा है ना, इसलिए पानी भी चाहिए और गर्मी भी है। ओके, <clears throat> यहां तक की चीज क्लियर है क्या? समझ गए ना बात को कि जब भी थीटा वन थीटा टू दोनों का सम अगर 90 डिग्री होगा तो हमेशा पड़ोसी पड़ोसी बच्चों आपस में एक्सचेंज होते हैं। पड़ोसी पड़ोसी कौन कौन से थे? जो आपके पास साइन कोस थे, जो आपके पास टेन कोट थे, जो आपके पास सेक कोसेक थे, ठीक है। ये आप केवल अभी समझते चलना, जैसे ही कल से अपन क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे ना तब आप लोग और अच्छे से समझ जाओगे ना। अब आपके पास में सबसे इंपॉर्टेंट चीज इस 8.2 की, इसको आप लोग बहुत ध्यान से समझना। अगर ये वाली चीज आप लोग समझ गए, मैं आपको एक्स्ट्रा नॉलेज देना चाह रहा हूं। एक्स्ट्रा नॉलेज मतलब ये वाली चीज आपके आधी इलेवेंथ में भी काम आएगी ना, लेकिन जो चीज समझाना चाह रहा हूं उसको ध्यान से समझना बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। इसको अपन बोलते हैं क्वाड्रेंट, है ना। क्वाड्रेंट, क्वाड्रेंट की स्पेलिंग गलत हो सकती है, स्पेलिंग गलत हो सकती है, लेकिन गणित जो पढ़ाऊंगा वो सही होगा ना, क्वाड्रेंट, ठीक है। ध्यान देना चीज पे। क्वाड्रेंट क्या होता है, देखो जैसे अगर मान लो हमने क्या करा बच्चों, यहां पे ऐसे एक डायग्राम बनाया, ऐसा है, ये अपन ने एक डायग्राम बनाया, केवल मेरी बात को समझ, इसको थोड़ा बड़ा बनाते ताकि आप लोगों के पास में विजिबिलिटी अच्छी हो जाए ना।
खैर अपने बोर्ड का स्पेस थोड़ा सा कम है यार, इसको थोड़ा सा अपन बोर्ड भी बड़ा लगाने की कोशिश करते हैं एक दो दिन में। एक तो ये पुलिस वाले यार बाहर जाने नहीं देते, आपके किसी के पास में कोई पास हाउस हो तो मुझे भेजो यार, मैं थोड़ा बाहर घूम के आऊँ, सामान वामान लेके आऊँ। चलो ध्यान देना बच्चों, <clears throat> ये आपके पास एक क्वाड्रेंट है ना। अब अपन क्या कर रहे थे, अभी तक अपन ने सीखा क्या क्या वो देख लेते हैं। क्या क्या सीखा कि सर ट्रिग्नोमेट्री की फैमिली में सिक्स मेंबर थे, उन मेंबर्स का हमने आपस में रिलेशन सीखा कि कौन किसके रिवर्स चलता था। फिर हमने क्या करा दोस्तों, उस जो sine cos tan cot sec cosec थे ट्रिग्नोमेट्रिक फैमिली, उसको हमने किस पे प्लॉट कराया, राइट एंगल ट्राइंगल पे। और फिर हमने राइट एंगल ट्राइंगल के रेस्पेक्ट में उनके फॉर्मूला देखे थे जो आपके पास क्या कहते थे पापा बियर पियोगे वाला फॉर्मूला था, ठीक है। उसके बाद अपन ने क्या करा यार कि ट्रिग्नोमेट्रिक एंगल सीखे। ट्रिग्नोमेट्रिक एंगल्स, एंगल्स में क्या क्या था, जीरो तीस पैंतालीस साठ नब्बे ना, जीरो थर्टी फोर्टी फाइव सिक्सटी और नाइनटी डिग्री था, और इधर से छह वैल्यू होती थी। उसके बाद हमने सीखा कि यार सर साइन का रट लेंगे और बाकी के ये सब आपस में बनाते हुए चलेंगे, ठीक है। उसके बाद एक और इंपॉर्टेंट रिलेशन सीखा जिसमें मैंने आपकी स्टार लगाया कि अगर साइन थीटा और कोस थीटा बराबर दे रखे, अगर टेन थीटा कोट थीटा बराबर दे रखे, अगर सेक थीटा कोसेक थीटा बराबर दे रखे, तो ऐसा प्रैक्टिकली पॉसिबल जब हो सकता है जब उनके थीटा वन मतलब साइन के साथ जो थीटा है वो और कोस के साथ जो थीटा है वो, मतलब जो दोनों एंगल है वो, उन दोनों का सम अगर 90 डिग्री बन रहा होगा तो ही हम ऐसा कह सकते हैं कि sine cos tan cot sec cosec आपस में सेम वैल्यू देंगे। और इसका बाकायदा मैंने आपको विद प्रूफ समझा दिया, समझ गए यहां तक की चीज। अब आगे बात करते हैं। अब क्या होता है बच्चों की जैसा हमारे पास ट्रिग्नोमेट्री की जो फैमिली थी ना, उसमें कौन कौन थे, साइन थीटा था, कोस थीटा था, टेन थीटा था, एक कोट थीटा था, एक आपके पास सेक थीटा था और एक और क्या था बच्चों, कोसेक थीटा था। इस वाली चीज को ध्यान से समझना, ये आपके स्कूल में कोई नहीं समझाएगा और ये जो चीज है ये आपके ज्यादातर इलेवेंथ में काम आएगी, लेकिन मैं आपको इसको यहां पे इसलिए समझाना चाह रहा हूं क्योंकि 8.2 उसके बाद कितना ही भारी से भारी क्वेश्चन होगा आपको मजाक लगेगा अगर आप ये क्वाड्रेंट समझ गए तो, ठीक है। ध्यान देना चीज पे। क्वाड्रेंट क्या, <clears throat> ये जो पॉइंट है ना, इसको तो सपोज मैं ओरिजिन बोल देता हूं, ये कितना जीरो। अगर मैं मान लो इसी को नंबर लाइन वाला क्वाड्रेंट बनाऊं तब तो आप क्या बोलते हो, ये आपका वन टू थ्री फोर ऐसे चलता था, है ना, वन टू थ्री फोर ऐसे चलता था ना, समझना चीज को ध्यान से। अगर ये वन टू थ्री फोर ऐसा चलता था तो यहां पे आपको पता है प्लस एक्स एक्सिस आती थी, यहां पे क्या आता था बच्चों, प्लस एक्स एक्सिस आती थी, यहां पे प्लस वाई एक्सिस आती थी, और यहां पे आप लोग माइनस के एक्स एक्सिस, और यहां पे आप लोग क्या करते थे बच्चों, माइनस के वाई एक्सिस, है ना। ध्यान से समझना चीज को, आज की क्लास थोड़ी लेंदी हो सकती है, थोड़ी लंबी हो सकती है, केवल समझते चलना। यहां पे बच्चों प्लस का एक्स लिखते थे, यहां पे माइनस का एक्स लिखते थे, यहां पे प्लस का वाई लिखते थे, यहां पे क्या, क्या लिखते थे बच्चों, माइनस का वाई, समझ गए। अब अगर मैं पॉइंट की बात करूं ना तो आपको पता है कि जैसे ये क्वाड्रेंट है तो इस क्वाड्रेंट को मैं क्या बोलूंगा बच्चों, फर्स्ट क्वाड्रेंट। केवल समझते हुए चलना, बहुत प्यारी चीज है ये फर्स्ट क्वाड्रेंट। अगर मैं इसकी बात करूं तो बच्चों इसको क्या बोलूंगा मैं, सेकंड क्वाड्रेंट, है ना। अगर मैं इसकी बात करूं बच्चों तो इसको क्या बोलूंगा मैं, थर्ड क्वाड्रेंट, है ना। ध्यान देना, इसको थोड़ा सा नीचे लिखते हैं, इसको मैं बोलूंगा बच्चों थर्ड क्वाड्रेंट, और इसको क्या बोलूंगा मैं, फोर्थ क्वाड्रेंट। समझ गए मेरी बात को। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि ये जो हमारे पास छह आदमी है ना, sine cos tan cot sec और कोसेक, उसके अंदर क्या मान के चलना है कि हेड ऑफ डिपार्टमेंट मतलब मदर फादर। ये मदर फादर कौन है, मम्मी पापा कौन है, Sine theta cos theta, ये बाकी के चार इनके बच्चे बच्चे है, ठीक है। अब हुआ क्या कि इन छह जनों के बीच में हमारे पास में ये चार कमरे हैं। कितने कमरे बच्चों? चार कमरे। ये फर्स्ट कमरा, सेकंड कमरा, थर्ड कमरा, फोर्थ कमरा। तो हमको क्या करना है, इन छह जनों के बीच में इन चार कमरों को बांटना है। इन छह जनों के बीच में क्या करना है बच्चों, इन चार जनों को बांटना है। अब इन चार जनों को हम कैसे बांटेंगे, क्या होगा उसके बारे में बात करते हैं, ठीक है। अब ध्यान देना, अगर मैं बच्चों इस फर्स्ट क्वाड्रेंट की बात करूं, है ना, अभी आप इसको भूलना, अगर मैं इस फर्स्ट क्वाड्रेंट की बात करूं ना, तो आपके दिमाग में क्या आएगा कि यार ये भी प्लस होगा और ये भी क्या होगा, प्लस होगा। कहने का मतलब पॉइंट जो होते हैं वो आप लोग कैसे लिखते हो, कोई भी पॉइंट कैसे लिखते हो, पहले एक्स लिखते हो फिर वाई लिखते हो। ये तो आप लोगों ने सबने सीखा हुआ है ना कि कोई भी पॉइंट जो होता है ना बच्चों वो कैसे लिखा जाता है, पहले आपका एक्स लिखा जाता है, उसके बाद आपका क्या लिखा जाता है, वाई लिखा जाता है ना। ध्यान देना, बहुत प्यारी चीज है, ठीक है। थोड़ा सा भी ध्यान बोर्ड से हटाना मत, वीडियो से हटाना मत, जो चल रही चीज उसको ध्यान से समझते हुए चलना। अगर मैं आपको बोलूं पॉइंट यहां पे, तो एक्स और वाई लिखोगे क्या, एक्स और वाई। अब आप क्या देखोगे कि यार सर यहां पे जो ये एक्स है ना वो पॉजिटिव है, मतलब यहां पे प्लस है, और ये जो आपके पास सर वाई है ना वो आपके पास क्या है, वाई भी पॉजिटिव है, मतलब पहले क्वाड्रेंट में दोनों प्लस प्लस आते हैं क्या। समझ गए आप लोग मेरी बात को, पहले क्वाड्रेंट में दोनों क्या आते हैं बच्चों, प्लस प्लस आते हैं। बहुत प्यारी चीज है, आगे देखना। अगर मान लो सर मैं इसकी बात करता हूं पॉइंट एक्स और वाई की, तो आप यहां पे एक चीज देखोगे कि यार ये जो एक्स है ना वो तो आपके पास नेगेटिव आ रहा है, लेकिन जो वाई है वो आपके पास क्या आ रहा है बच्चों, पॉजिटिव आ रहा है। कह सकता हूं कैसा कि ये जो एक्स है वो तो नेगेटिव आ रहा है, ये क्या आ रहा है, पॉजिटिव आ रहा है। क्लियर है। अगर मैं थर्ड क्वाड्रेंट की बात करूं तो कोई भी पॉइंट अगर लिखता हूं पी एक्स और वाई, तो आप लोग क्या यहां पे मुझे ऐसा बोल सकते हो क्या कि सर एक्स भी कितना आ रहा है, नेगेटिव आ रहा है, और वाई भी कितना आ रहा है सर, नेगेटिव आ रहा है। मतलब क्या हुआ कि भैया थर्ड क्वाड्रेंट के अंदर क्या आता है, दोनों नेगेटिव नेगेटिव। समझ गए मेरी बात को, केवल सुनते हुए चलना। अगर मैं फोर्थ में चलूं ना तो फोर्थ में क्या बोलूंगा बच्चों कि यहां पे फोर्थ में आपके पास पॉइंट पी जो होगा वो एक्स और वाई होता है, तो एक्स और वाई होता है तो आप लोग क्या बोलोगे कि एक्स भी आपके पास पॉजिटिव है, लेकिन भैया वाई कितना है, नेगेटिव है, तो यहां पे कितना आता है, प्लस और माइनस। यहां तक की चीज क्लियर है क्या बच्चों, है ना? कमेंट करके हमको बताते रहो यहां तक की चीज क्लियर है क्या। बहुत प्यारा कंसेप्ट है, पूरी 8.2 आपकी इसी पे बेस्ड है ना, ठीक है। <clears throat> तो चार क्वाड्रेंट है, वापस बोल देता हूं, चारों पे अपन ने X Y X Y X Y X Y मान के चारों के सिंबल के हिसाब से इन पॉइंट का रिप्रेजेंटेशन किया। यहां तक की चीज क्लियर है। क्या रिप्रेजेंटेशन किया भैया, यहां पे प्लस प्लस था, प्लस प्लस था तो पहला क्वाड्रेंट, यहां पे सर माइनस प्लस था सेकंड क्वाड्रेंट, यहां पे हमने देखा एक्स भी नेगेटिव है, वाई भी negative, negative negative third quadrant, यहां पे देखा बच्चों एक्स तो पॉजिटिव है लेकिन भैया नहीं वाई नेगेटिव है, तो यहां पे नेगेटिव ये वाली चीज समझ गए आप लोग, यहां तक की चीज क्लियर है ना। अब आगे देखना चीज को ध्यान से। अगर सपोज मैं इसकी बात करता हूं ना, आप लोग ध्यान से मेरी चीज को समझना, ये मैं पहले आपको पूरा प्रैक्टिकल समझा रहा हूं, उसके बाद इसको मर्ज करके मैं आपको डायरेक्ट लिख दूंगा। अगर मैं इस वाली की बात करूं तो सपोज ये 90 डिग्री है क्या, है ना, क्योंकि सभी क्वाड्रेंट्स होते हैं ना, इनके बीच में यहाँ पे जो गैप होता है, ये जो एंगल बनता है बच्चों, ये कितने का होता है, 90 का, ये भी कितने का, 90, ठीक है। और एक पॉइंट के रेस्पेक्ट में 360 का होता है, ये 360 का बन रहा है, ये लाइन आपस में परपेंडिकुलर है, इसीलिए 90 90। यहां तक की चीज समझे।
अब आगे देखना, सपोज मैंने यहां पे एक ट्रायंगल बना दिया, यहां पे क्या करा बच्चों, मैंने एक ट्रायंगल बना दिया। अब आपके दिमाग में केवल ये एक राइट एंगल ट्रायंगल आना चाहिए, आपके दिमाग में क्या आना चाहिए बच्चों, एक केवल ये राइट एंगल ट्रायंगल आना चाहिए, केवल आपके दिमाग में ये राइट एंगल ट्रायंगल आना चाहिए। अब ध्यान देना, ये जीरो था, इसको सपोज मैं ए मान लेता हूं, इसको क्या मान लेता हूं बच्चों, बी मान लेता हूं, ठीक है। अब मैंने आपको ट्रिपलेट सिखाए हुए ना, थ्री फोर और फाइव, थ्री फोर और फाइव सिखाए हुए, उसी ट्रिपलेट पर अपन इसको क्वेश्चन को लेके सोल्व करेंगे, ठीक है। ध्यान देना, अगर मैं जीरो से बी तक की बात करता हूं तो सपोज ये थ्री है, जीरो से बी तक कितना मानता हूं बच्चों, सपोज थ्री है, है ना। तो ये यहां पे जीरो से बी तक लिखूंगा तो यहां पे मैं प्लस का थ्री लिखूंगा कि माइनस का थ्री लिखूंगा, प्लस का थ्री लिखूंगा ना, क्योंकि प्लस की चीज है, समझ गए ना बात को, प्लस की एक्सिस है, इसीलिए मैं यहां पे लिखूंगा तो ये प्लस का थ्री लिखूंगा, प्लस का थ्री, है ना। यहां पे अगर मैं इसकी बात करूंगा बच्चों तो यहां पे अग-, या फिर एक काम करते हैं, चलो ट्रिपलेट को भी छोड़े, अपन इसको डायरेक्ट कोशिश करते हैं ना पीबीएच से। अगर मैं यहां पे बात करता हूं तो ये एंगल बन रहा है क्या थीटा बच्चों, ये थीटा बन रहा है, है ना। अब इस ऐसे ज्यादा इजी हो जाएगा। तो जैसे यहां पे मैंने बोला आपको थीटा बन रहा है, है ना, क्योंकि ये 90 डिग्री था, इसको जैसे ही मीट करा तो यही तो गैप आपका थीटा कहलाता है। अगर ये आपके पास थीटा बन रहा है ना, आपको इस एक्सिस लाइन पे थीटा लेना है। अगर ये थीटा बन रहा है तो बच्चों इसके सामने वाला क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा क्या, है ना। और ये जो जीरो से लेके बी तक की चीज है, क्या ये बेस होगी, क्या ये बेस होगी। और 90 के सामने वाला क्या होगा बच्चों, हाइपोटेनस होगा क्या, 90 के सामने वाला क्या होगा, हाइपोटेनस, ठीक है। अब यहां पे एक चीज नोटिस करना कि यार ये पॉजिटिव है तो बी भी आपको पॉजिटिव है क्या, है ना। अगर ये वाई एक्सिस पॉजिटिव है तो क्या पी भी पॉजिटिव है क्या, है ना। अगर मैं एच की बात करूं तो एच क्या होता है कि एच का square is equal to P का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर, यही तो होता है। अगर मान लो यहां पे पी आपका पॉजिटिव है तो किसी पॉजिटिव वैल्यू का स्क्वायर कराएंगे। मान लो यहां पे पी आपका थ्री है तो थ्री का स्क्वायर करोगे तो पॉजिटिव वैल्यू का स्क्वायर तो पॉजिटिव ही आएगा ना आपके पास, है ना। यहां पे बी का स्क्वायर है मतलब मान लो फोर है, फोर का स्क्वायर अगर कराओगे तो कितना आ जाएगा सिक्सटीन। ये भी आपके पास पॉजिटिव वैल्यू थी बच्चों तो इसका भी क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा। तो नाइन सिक्सटीन कितना, ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव का अगर आप लोग रूट लोगे तो कितना आएगा, प्लस का पांच ही आएगा क्या आप लोगों के पास में, समझ गए। तो जब आपके पास में ये पी भी पॉजिटिव था बच्चों और आपके पास में बी भी पॉजिटिव था तो आपके पास में एच भी क्या आया, पॉजिटिव आया। यहां तक की चीज क्लियर। तो पी भी पॉजिटिव था, बी भी पॉजिटिव था, तो एच भी क्या आया, पॉजिटिव आया। अब मान लो कि मुझे इस घर के अंदर, ये आपका जो फर्स्ट क्वाड्रेंट था, इस फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर मुझे इन छह को रिप्रेजेंट करना है। तो छह को रिप्रेजेंट करने के लिए ट्रायंगल बनाना है, क्योंकि बिना ट्रायंगल के तो ये ट्रिग्नोमेट्री की फैमिली इसमें आएगी नहीं, क्योंकि ये बेस्ड ही किस पे, इस राइट एंगल ट्रायंगल पे। तो हमने इसको बना दिया यहाँ पे ना। हमने इसको जब बनाया तो हमारे पास क्या आया बच्चों, ध्यान देना कि अगर मैं साइन थीटा निकालना चाहूं तो साइन थीटा क्या होता है, पी बाई एच, है ना। यहां पे देखना पी भी पॉजिटिव है, एच भी पॉजिटिव है, इसका मतलब क्या हुआ, साइन इसमें आ सकता है क्या, बिल्कुल आ सकता है ना, क्योंकि हमारे पास ये दोनों पॉजिटिव होंगे, क्योंकि हमारे पास साइन थीटा होता है बच्चों पी बाई एच, और पी भी यहाँ पे देखना पॉजिटिव ही आ रहा है और एच भी यहाँ पे पॉजिटिव ही आ रहा है, इसका मतलब ये साइन थीटा इसमें आ सकता है, ठीक है। अगर मैं कोस की बात करता हूं बच्चों तो कोस क्या होता है, बी बाई एच, है ना, तो बी भी पॉजिटिव है। या यहां पे अगर मैं इस बी बेस को देखूं तो ये बेस पॉजिटिव है, अगर मैं हाइपोटेनस को देखूं तो हाइपोटेनस भी पॉजिटिव है, इसका मतलब कोस भी इसमें आ सकता है, है ना। ऐसे आप लोग टेन को देखोगे तो टेन कितना होता है बच्चों, पी बाई बी, तो यहाँ पे देखोगे पी बाई बी कराएंगे तो पी भी पॉजिटिव है, ए बी भी पॉजिटिव है, ए ओ भी पॉजिटिव है और ये ओ बी भी पॉजिटिव है, इसका मतलब दोनों पॉजिटिव है, तो टेन थीटा भी आपकी इसमें आ सकता है, है ना। ऐसे ही साइन का उल्टा, अगर साइन आ सकता है तो स्वाभाविक सी चीज है कि इसका रिवर्स भी इसमें आ सकता है, अगर कोस आ सकता है तो इसका रिवर्स भी इसमें आ सकता है, केवल सुनते चलना। अगर टेन आ सकता है तो इस टेन का रिवर्स भी क्या आ सकता है बच्चों, इसमें इस वाली चीज में आ सकता है, कोट भी, है ना। तो हमारे पास कंक्लूजन क्या निकला कि ये जो बेटा फर्स्ट क्वाड्रेंट हुआ ना आप लोगों का, ये जो बच्चों आप लोगों का फर्स्ट क्वाड्रेंट हुआ, इस फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर ये सभी जनों को हम प्लॉट कर सकते हैं। सभी जनों को प्लॉट क्यों कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास कंसेप्ट था पापा बियर पियोगे, हाँ हाँ बेटा। तो हमारे दिमाग में आया कि जब हमने साइन कोस और टेन करा तो P by H, B by H और पी बाई बी करने पे हमको सभी वैल्यू यहां से पॉजिटिव मिली, और अगर सभी वैल्यू पॉजिटिव मिल रही है इसका मतलब इन सभी को मैं यहां पे प्लॉट कर सकता हूं, केवल सुनते हुए चलना। इसीलिए इस फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर हम क्या बोलते हैं बच्चों, ऑल पॉजिटिव। इसीलिए इस फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर हम लोग क्या बोलते हैं, ऑल पॉजिटिव। केवल आप लोग मेरी बात को सुनते हुए चलना, अपने आप समझ जाओगे, थोड़ा सा टाइम लग सकता है लेकिन चीज समझना, क्लास मत छोड़ना, है ना। फर्स्ट क्वाड्रेंट था तो यहां पे क्या बोलेंगे हम लोग बच्चों, ऑल पॉजिटिव। समझ गए बात को। अब अगर मैं सेकंड क्वाड्रेंट की बात करूं, अब मैं अगर सेकंड क्वाड्रेंट की बात करूं तो अब ध्यान से समझने की कोशिश करना। जैसे मान लो सेकंड क्वाड्रेंट की बात करता हूं, ये आपके पास में यहां से पॉइंट गया, मान लो ए हो गया, बी हो गया, मैं इस पॉइंट को सी मानता हूं। ध्यान रखना सेकंड क्वाड्रेंट बहुत प्यार ध्यान से समझना। अगर मैं इसको मीट करता हूं, ये इसको मीट करता हूं, ठीक है, है ना। अब मैं इस, ये वाला तो पहले ही मीट है, अब ध्यान देना ये वाली एक्सिस जो है ये आपका परपेंडिकुलर होगा, क्योंकि ये वाला क्या है बच्चों, थीटा है, है ना। ध्यान देना चीज पे, ये वाला क्या है, थीटा है, ठीक है। अगर ये आपका थीटा है तो थीटा के सामने वाला ये परपेंडिकुलर, और परपेंडिकुलर तो बेटा वाई एक्सिस पे है ना, तो वाई एक्सिस पे तो ये तो आपका पॉजिटिव है, क्या समझ पा रहे हो ना चीज को, ध्यान से समझना। तो ये तो आपका पॉजिटिव है, इसीलिए जो परपेंडिकुलर ये तो पॉजिटिव रहेगा, प्लस का भी रहेगा। अगर मैं इस बेस की बात करूं तो इस बेस की बात करूंगा तो ये किस पे बच्चों, नेगेटिव एक्स एक्सिस पे। ध्यान रखना, अगर मैं इस बेस की बात करूं तो ये बेस किस पे है बच्चों, नेगेटिव एक्स एक्सिस पे। अगर नेगेटिव एक्स एक्सिस पे तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि जीरो से सी तक की चीज होगी वो नेगेटिव भी होगी क्या? समझ पा रहे हो मेरी बात को, है ना, कि जीरो से अगर मैं सी पे जाऊंगा ना तो वो नेगेटिव भी होगी, क्योंकि जो बी है आपका वो बी आपका पॉजिटिव नहीं होगा। पॉजिटिव क्यों नहीं होगा बच्चों, क्योंकि नेगेटिव एक्स एक्सिस पे। समझ गए मेरी बात को, ठीक है। लेकिन अगर ये नेगेटिव बी है, ये आपका पी है, तो भी एच आपका हमेशा पॉजिटिव ही आएगा। एच आपका पॉजिटिव क्यों आएगा, क्योंकि बच्चों ध्यान देना एच स्क्वायर जो होता है ना वो कितना होता है, पी स्क्वायर प्लस कितना, बी स्क्वायर। तो सपोज मैं आपको बोल देता हूं कि पी जो है ना वो तो हमारे पास पॉजिटिव फोर है और बी कितना है, सपोज नेगेटिव थ्री है। ध्यान देना बच्चों, अगर पी आपका पॉजिटिव फोर है और बी आपका नेगेटिव थ्री है तो भी क्या होगा कि अगर आप लोग एच स्क्वायर करते हो ना तो यहां पे पी का स्क्वायर मतलब फोर का स्क्वायर कितना बच्चों, सिक्सटीन प्लस अगर मैं नेगेटिव टर्म का भी स्क्वायर करूं ना तो माइनस थ्री का स्क्वायर करना मतलब क्या होता है बच्चों, माइनस थ्री का भी अगर मैं स्क्वायर करूंगा तो minus three into minus three होता है क्या, तो ये माइनस माइनस आपका पॉजिटिव बन जाता है, थ्री थ्री से कितना नाइन बन जाता है। इसीलिए आपके पास क्या होगा कि ये एच तो हमेशा यहाँ पे पॉजिटिव ही आएगा, सोलह और नौ पच्चीस, वापस रूट निकालेंगे तो कितना फाइव है ना, क्योंकि यहाँ पे अगर मैं किसी भी वैल्यू का स्क्वायर कराऊंगा ना तो किसी भी वैल्यू का स्क्वायर कराने के बाद जो वैल्यू आएगी वो तो हमारे पास वैसे ही पॉजिटिव आएगी, ठीक है।
इसीलिए आप लोगों को क्या ध्यान रखना है बच्चों कि यहाँ पे जो एच आएगा वो तो हमेशा क्या आएगा आपके पास, पॉजिटिव आएगा, तो एच के आगे भी मैं क्या लिख दूं, पॉजिटिव एच या आपका पॉजिटिव पी। समझ गए क्या बात को, यहां तक की चीज, और ये नेगेटिव भी है ना। अब ध्यान देना चीज पे, अगर मान लो मुझे यहाँ पे तीनों वैल्यू चाहिए ना, तीनों वैल्यू चाहिए, सपोज मैं पहले नंबर पे साइन थीटा निकालता हूं, केवल समझते हो चलना, इसको वापस मैं एक बार मर्ज कर दूंगा बाद में ना। अगर मुझे साइन थीटा चाहिए बच्चों, आज की क्लास लंबी होगी, पहले ही बता रहा हूं, मन को उठाना मत, समझने की कोशिश करना, क्योंकि हमको सौ में से सौ नंबर लाना है, लाने ना सौ में से सौ नंबर। एक बार कमेंट कर दो, जाग रहे हो ना सब, सोए तो नहीं? हाँ बिल्कुल कमेंट करके बता दो, क्योंकि देखो आज की क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने आपको पहले ही बोला था कि जो अपना टीचिंग लेवल होगा बच्चों वो दूसरों से अलग करना है अपने को, तभी हम सौ में से सौ नंबर ला सकते हैं, तभी हम कंसेप्ट को क्लियर कर सकते हैं। बाकी क्या होगा, केवल आप किताब के क्वेश्चन के अंदर सीमित रह जाओगे। अगर आप लोगों को आरडी जितनी भी आपकी संजीव पासबुक जो भी एक्स वाई जेड चलती है ना, उन सभी को अगर अच्छे से समझना है तो कंसेप्ट आने चाहिए, आप क्वेश्चन अपने आप कर लोगे, ठीक है। तो कंसेप्ट सीख रहे हैं। अगर मैं आप लोगों को बोलूं बच्चों सेकंड क्वाड्रेंट की बात कर रहा हूं ना, सेकंड क्वाड्रेंट की बात बोलूं तो यहां पे साइन थीटा चाहिए सपोज। अच्छा साइन थीटा क्या होता है बच्चों, पी बाई एच होता है क्या? साइन थीटा क्या होता है, पी बाई एच। अच्छा पी बाई एच होता है तो यहां पे देखना पी भी प्लस का है क्या, बिल्कुल प्लस का पी है ना, इसका मतलब पी आपका प्लस का है, बिल्कुल प्लस का पी है, ठीक है। अब आगे क्या बोलूंगा कि यहां पे मैं पी बाई एच की बात करता हूं, एच भी क्या है बच्चों, पॉजिटिव है, तो यहां पे एच भी क्या हुआ, पॉजिटिव एच, तो इनसे वैल्यू मिलने वाली क्या होगी, पॉजिटिव ही होगी क्या, इनसे मिलने वाली वैल्यू पॉजिटिव होगी, ठीक है। तो जो पॉजिटिव वैल्यू देगा ना ये घर उसी का हो जाएगा, जो पॉजिटिव वैल्यू देगा ये घर क्या होगा बच्चों, उसी का हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद अगर साइन पॉजिटिव देगा तो इसका रिवर्स कोसेक भी पॉजिटिव ही देगा, फिक्स है, क्योंकि कोसेक क्या होगा आपका H by P, H by P मतलब ये भी पॉजिटिव ये भी पॉजिटिव, तो दोनों पॉजिटिव है तो आएगा भी क्या पॉजिटिव, इसका मतलब ये दोनों यहां पे क्या देंगे, हमेशा पॉजिटिव वैल्यू देंगे। समझ गए मेरी बात को, केवल सुनते हुए चलना, ये दोनों हमेशा यहां पे क्या देंगे, पॉजिटिव वैल्यू देंगे। यहां तक की चीज क्लियर। अब आगे, ठीक है, तो यहां पे मैं लिख देता हूं कि जो साइन थीटा था वो और साइन का उल्टा क्या था बच्चों, कोसेक थीटा, वो दोनों यहां पे आपको क्या देंगे, हमेशा पॉजिटिव वैल्यू देंगे, ठीक है। आगे ध्यान देना चीज पे, अगर मान लो मैं यहां पे कोस थीटा की बात करता हूं तो कोस क्या होता है बच्चों, बी बाई एच होता है क्या, लेकिन यहां पे देखना बी तो क्या है बच्चों, नेगेटिव है, अगर बी नेगेटिव है तो ये तो आपका नेगेटिव बी बाई एच हो जाएगा, है ना, नेगेटिव बी बाई एच हो जाएगा। तो जैसे मान लो एच आपके पास फाइव है और बी आपके पास माइनस का थ्री है, अगर मैं इस ट्राइंगल को माइनस थ्री, फोर और फाइव मानता तो आप क्या बोलोगे यार माइनस थ्री बाई फाइव, इसका मतलब ये तो माइनस का थ्री बाई फाइव आ रहा है यहाँ पे तो आंसर है ना, तो ये नेगेटिव आ गया, इसलिए आप क्या बोलोगे ये घर इस कोस का नहीं होगा। जहां पे आपके पास पॉजिटिव वैल्यू आती है ना वो वाला घर उसी इंसान का होता है। तो यहां पे पॉजिटिव वैल्यू हमने पी बाई एच करा और एच बाई पी पर करा तो साइन और कोसेक में आ रही थी, इसीलिए मैंने ऐसा बोला बच्चों कि ये जो घर था ना ये घर किसका है, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं इन छह जनों के बीच में जमीन का बंटवारा कर रहे हैं। ये हमारे पास चार बीघा जमीन थी, अपन ऐसा बोलते हैं ना देसी भाषा में चार बीघा जमीन, उसमें से ये एक बीघा जमीन सबकी हो गई क्योंकि यहाँ पे सभी जने पॉजिटिव आ रहे थे, ठीक है। मैंने आपको बता दिया था वो चीज।
यहां पे मैंने आपको सिस्टम करके बताया तो यहां पे केवल साइन और कोसेक आप लोगों को पॉजिटिव मिला। इसका मतलब बच्चों ये सेकंड वाले जो बीघा है ना, ये वाली एक बीघा, ये वाली जमीन किसकी, केवल साइन और कोसेक की। समझ पा रहे हो मेरी बात को? आगे देखते हैं। कोस की बात कर रहा था तो भी नेगेटिव आ गया, अगर कोस नेगेटिव है तो सेक तो इसका रिवर्स होगा ना, तो वो भी फाइव बाई माइनस थ्री, मतलब वो भी नेगेटिव आ रहा है, तो ये घर आपका कोस का भी नहीं हुआ, सेक का भी नहीं हुआ। टेन का और कोट का चेक कर लेते हैं। अगर टेन का चेक कराएंगे बच्चों तो पी बाई बी होता है, है ना। टेन का चेक कराएंगे तो पी तो आपका प्लस का है, लेकिन बच्चों बी किसका है, नेगेटिव का। तो मैंने आपको बोला जब ये माइनस का थ्री, ये फोर था, तो आप इसको क्या बोलोगे, सपोज यहाँ पे पी फोर है और बी आपका माइनस थ्री, तो ये भी नेगेटिव वैल्यू हुई ना। तो अगर टेन नेगेटिव वैल्यू हुई तो कोट भी क्या होगा इसका उल्टा, वो भी नेगेटिव आएगा। इसका मतलब आप ऐसा बोलोगे बच्चों कि ये सेकंड वाला जो घर है ना आपका, वो आपके टेन और कोट का भी नहीं होगा। समझ गए मेरी बात को? तो ये जो सेकंड वाला घर है वो आपके सेकंड वाला घर सिर्फ और सिर्फ किसका होगा बच्चों, साइन और कोसेक का। <clears throat> यहां तक की चीज क्लियर, क्लियर है चीज, कोई तकलीफ नहीं। अब आगे चलते हैं थर्ड वाले में। <clears throat> थर्ड वाले में चलते हैं। आज बहुत एनर्जी लगानी पड़ रही है, आप इस एनर्जी को यूटिलाइज भी करना, ऐसा मत करना कि मेरी एनर्जी को वेस्ट कर दो ना। अब आगे बात करते हैं, इसको मिला देते यहां से, इसको मैंने मिला दिया यहां पे ना, ए बी सी हो गया, इसको बच्चों बोल रहा हूं डी, इस पॉइंट को क्या बोल रहा हूं मैं, डी, है ना। ध्यान देना चीज पर। अब अगर मैं इस जीरो से डी तक की बात करूं, इस जीरो से डी तक की बात करूं तो ये जो एक्सिस है ना वो क्या है बच्चों, नेगेटिव आ गई है। अगर नेगेटिव आ गई तो यहां पे तो थीटा होगा आपका, ये थीटा आपका है ना। इस थीटा के सामने वाला क्या होता है बच्चों, परपेंडिकुलर। ध्यान देना चीज पे, अगर मैंने इसको मीट करा तो ये आपका थीटा था, इस थीटा के सामने वाला क्या होता है बच्चों, परपेंडिकुलर, लेकिन ये परपेंडिकुलर आपका नेगेटिव वाई एक्सिस पे, तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि ये जो परपेंडिकुलर है बच्चों वो आपका नेगेटिव पी है। कह सकता हूं कैसा कि ये जो परपेंडिकुलर है ना आपका, वो परपेंडिकुलर कितना है बच्चों, नेगेटिव पी है। यहां तक की चीज क्लियर है क्या, समझ गए आप लोग मेरी बात को? आगे ये आपका नेगेटिव पी था, अच्छा ये तो नेगेटिव बी रहेगा ना, क्योंकि ये वाला तो हमको नेगेटिव बी दिख रहा है, ये आपके पास एक राइट एंगल ट्रायंगल दिख रहा है ना बच्चों, तो इस राइट एंगल ट्रायंगल के अंदर ये तो नेगेटिव बी हो गया, ये आपके पास नेगेटिव पी हो गया। लेकिन अगर मैं एच की बात करूं ना, वो तो हमेशा आपके पास पॉजिटिव ही आना है, क्योंकि पॉजिटिव क्यों आना है ध्यान देना, क्योंकि अगर मैं आपको इसके अंदर बोलता पी बी और एच है ना, पी मैं आपको बोल देता सपोज माइनस का फोर है और मैं बी आपको बोल देता माइनस का थ्री है, तो अगर आप एच निकालोगे ना तो एच स्क्वायर बराबर P square plus B square, तो मैं जब बच्चों माइनस के फोर का स्क्वायर करूंगा तो भी मेरे को सिक्सटीन मिलेगा पॉजिटिव, और मैं माइनस के थ्री का स्क्वायर करूंगा तो भी, क्योंकि स्क्वायर कराने पे नेगेटिव हट जाता है इसलिए पॉजिटिव मिलेगा। तो यहां से एच की वैल्यू हमेशा आपको पॉजिटिव फाइव ही मिलेगी, आप थ्योरम लगा के देख लेना, समझ गए, ठीक है। <clears throat> यहां तक की चीज क्लियर। अब मान लो मैं इस तीसरे घर का फैसला करूं कि यार भैया मान लो मेरे को साइन को एडजस्ट करना है, अगर मैं साइन थीटा को एडजस्ट करूं तो साइन थीटा क्या होता है बच्चों, पी बाई एच होता है। तो अगर मैं इस पी की बात करूं तो नेगेटिव एक्सिस थी, तो मैंने इसको नेगेटिव फोर माना, तो पी की जगह कितना बच्चों, नेगेटिव फोर। अगर मैं इस एच की बात करूं तो एच तो आपका पॉजिटिव था तो डिवाइड बाय फाइव, लेकिन नेगेटिव फोर बाय फाइव करने पे भी यहां पे नेगेटिव वैल्यू मिल रही है, और मैंने आपको बोला नेगेटिव वैल्यू जिसकी मिलेगी ना ये घर उसका नहीं होगा। इसका मतलब ये साइन का घर नहीं हो सकता है क्या बच्चों, ये साइन का घर नहीं। अगर ये साइन का घर नहीं है तो बच्चों इसके रिवर्स होगा कोसेक, उसका भी घर नहीं हो सकता है, तो ये साइन का घर भी नहीं है, कोसेक का घर भी नहीं। यहां तक की चीज क्लियर। अब मान लो मैं आपको कोस के लिए चेक करवाऊं ना, तो अगर मैं आप लोगों को कोस के लिए चेक करवाऊं तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि कोस थीटा क्या होता है बच्चों, बी बाई एच होता है, ठीक है।
अगर बी बाई एच होता तो बी कितना है, नेगेटिव बी, एच कितना है, एच। तो नेगेटिव बी बाई एच करोगे तो नेगेटिव बी मतलब कितना, माइनस के थ्री बाई फाइव आ रहा है, ये भी नेगेटिव आ रहा है, तो मतलब ये अगर आपका कोस का भी नहीं है, अगर ये कोस का भी नहीं है तो ये अगर बच्चों सेक का भी नहीं होगा क्योंकि वो उसका उल्टा होता है, तो ये आपके कोस और सेक का भी नहीं हुआ। आगे चेक कराओ टेन के लिए, तो अगर आप लोग टेन के लिए चेक कराओगे ना बच्चों, तो टेन के लिए चेक कराओगे तो टेन क्या होता है आप लोगों के पास में पी बाई बी है ना, पी बाई बी होता है। तो टेन अगर आप लोगों के पास पी बाई बी होता है तो ध्यान देना पी कितना है बच्चों, नेगेटिव पी, नेगेटिव पी मतलब कितना, माइनस का फोर डिवाइड बाय बी कितना है बच्चों यहाँ पे माइनस का बी, माइनस का बी मतलब माइनस का थ्री, तो ये माइनस का थ्री। अब यहाँ देखो कि माइनस और माइनस तो दोनों कैंसिल हो गए, ऊपर नीचे आ रहे हैं, तो केवल कितना बच गया पॉजिटिव फोर बाई थ्री। इसका मतलब कितना बच गया पॉजिटिव फोर बाई थ्री। इसका मतलब टेन यहाँ पे पॉजिटिव मिल रहा है क्या? जब मैं नेगेटिव पी नेगेटिव बी को करता हूं डिवाइड बच्चों तो माइनस से माइनस कट जाता है, ध्यान से समझने की कोशिश करना। इसका मतलब यहाँ पे ये दोनों वैल्यू कट जाती है, माइनस माइनस तो पॉजिटिव मिलता है। अगर ये पॉजिटिव मिलता है तो बच्चों यहाँ पे टेन आपका पॉजिटिव होगा। अगर आपका टेन पॉजिटिव होगा तो क्या मैं इसका ऐसा कह सकता हूं कि कोट इसका उल्टा होगा मतलब थ्री बाय फोर, तो वो भी तो पॉजिटिव होगा। तो आप लोगों के पास में कंक्लूजन क्या निकला बच्चों कि यहां पे टेन थीटा और कोट थीटा ये दोनों क्या होता है, पॉजिटिव होता है। मैं आपको एकदम, मैंने आपको बोला था कि बिल्कुल एक एक चीज प्रूफ करके बताऊंगा और मैं आपको वही कर रहा हूं यहां पे एक एक चीज को प्रूफ करने की। केवल ध्यान से सुनते चलना, बहुत मजा आएगा। अगर नहीं सुनोगे तो फिर कुछ भी चीज समझ में नहीं आएगी। आगे बात करते हैं ना, ऐसी ट्रिग्नोमेट्री आप बिल्कुल, मैंने आपको आपके सामने इसको ओपन करके रख दी, बस केवल चीज को सुनते चलना। लास्ट चीज, लास्ट क्या, अगर मैं इसको मीट कराऊं, ये इसको मैंने मीट करा दिया, ठीक है। अगर मैं इसको मीट कराता हूं यहां से यहां तक तो बच्चों इस बार थीटा ये रहा, ये थीटा आपका है ना, इसके सामने वाला परपेंडिकुलर तो नेगेटिव पी आ रहा है, नेगेटिव पी है ना, लेकिन बेस लाइन तो ये रही और ये बेस लाइन तो पॉजिटिव है और एच भी आपके पास पॉजिटिव ही आएगा कि ये तो मैंने आप लोगों को बता रखा है कि भैया अगर नेगेटिव होगा ये, ये भी, ये आपका पॉजिटिव है तो एच तो आपका पॉजिटिव है ना, क्योंकि इस नेगेटिव का स्क्वायर होकर भी पॉजिटिव बन जाता है ना। अब आगे देखना, अगर मैं बच्चों इस क्वाड्रेंट की बात करूं आप लोगों के सामने, इस वाले क्वाड्रेंट के ना, इस फोर्थ वाले क्वाड्रेंट की, तो क्या मैं ऐसा कह सकता हूं कि इस फोर्थ वाले क्वाड्रेंट के अंदर <clears throat> P जो था वो आपका कितना है, माइनस का P, माइनस का P मतलब P को माइनस का फोर मान लूं, जो B है आपका वो पॉजिटिव है मतलब बच्चों थ्री मान लूं, और H कितना आएगा इसको सोल्व कराने पे ट्रिपलेट है तो थ्री फोर फाइव, तो ये H आपका फाइव आएगा। क्लियर चीज। अब यहां पे होता क्या है, अगर मान लो मैं बच्चों आपको साइन थीटा पूछूं तो साइन थीटा क्या होगा, P by H, sine theta P by H होता है ना, तो sine theta P by H होगा तो P कितना है बच्चों माइनस का फोर, एच कितना है फाइव, तो माइनस का फोर बाय फाइव कराने पे तो नेगेटिव वैल्यू आ गई, नेगेटिव वैल्यू आ गई मतलब ये अगर साइन का नहीं है, अगर ये अगर साइन का नहीं है बच्चों तो कोसेक का भी नहीं हो सकता क्योंकि वो इसका रिवर्स होता है। तो आप बोलोगे ये अगर साइन और कोसेक दोनों का नहीं है तो कट गया। उसके बाद मैं बात करता हूं कोस की, तो कोस थीटा क्या होता है बच्चों, बी बाई एच। अगर cos theta B by H होता है तो बी देखना पॉजिटिव बी मतलब पॉजिटिव थ्री है, पॉजिटिव थ्री, एच आपका पॉजिटिव ही रहेगा मतलब पॉजिटिव है तो पॉजिटिव फाइव। इसका मतलब क्या हुआ बच्चों कि ये थ्री बाय फाइव आपके पास पॉजिटिव आ रही है, इसका मतलब ये अगर कोस का है बिल्कुल है भैया, क्योंकि कोस ने पॉजिटिव वैल्यू दी, तो जो इंसान पॉजिटिव वैल्यू देता है ना ये घर उसी का हो जाता है, ठीक है। अगर कोस पॉजिटिव है तो बच्चों सेक भी तो पॉजिटिव होगा, इसका उल्टा होता है H by B, H by B मतलब फाइव बाई थ्री, ये भी तो पॉजिटिव है। तो जब ये अगर कोस का है तो बच्चों ये अगर किसका है, सेक का भी है। समझ गए मेरी बात को, क्लियर है चीज यहां तक की, ठीक है। अब आगे देखते हैं। <clears throat> देखो क्लास थोड़ी सी लॉन्ग हो सकती है, कोई बात नहीं, आप लोग केवल समझने की कोशिश करना, या आपके भले के लिए ही मैं इतना टाइम ले रहा हूं ना, क्योंकि आप चीज को बेटर समझ पाओ, आप एग्जाम में सभी से होशियार बन सको, क्लास में सभी से होशियार है ना, और अच्छे नंबर ला सको, इसीलिए कोशिश कर रहे हैं। तो टेन थीटा, टेन क्या होता है बच्चों, पी बाई बी होता है क्या? टेन क्या होता है, पी बाई बी। अच्छा पी की बात करेंगे बच्चों तो पी कितना नेगेटिव है, मतलब माइनस का फोर, एच कितना फाइव। तो जब ये नेगेटिव है तो इसका उल्टा भी तो नेगेटिव होगा, मतलब ये वाले जो चीज है ये आपके ये वाला परिवार, ये वाला प्लॉट जो है वो आपके टेन का और कोट का भी नहीं हो सकता। समझ गए बात को यहां तक? इसका मतलब ये प्लॉट केवल किसका, कोस और सेक का। यहां तक की चीज समझे क्या? एक बार बच्चों मैं वापस से इस वाली चीज को रिवाइज कर रहा हूं, आप लोग टाइम लगे लेकिन ध्यान देना, अभी भी बोल रहा हूं कमेंट करते रहो, किसी को बोरियत तो नहीं लग रही ना, समझ में आ रही ना चीज, समझ पा रहे हो ना? ये कंसेप्ट है बेटा, कंसेप्ट अगर आप लोग समझोगे ना तो मैं आपको प्रॉमिस कर रहा हूं कि आपके एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा ट्रिग्नोमेट्री में ना। तो केवल कंसेप्ट को समझने की कोशिश करना। वापस से बोल देता हूं, ये चार प्लॉट थे, इन चारों प्लॉट को हमने क्या करा, डिस्ट्रीब्यूट करा इन छह के अंदर। तो हमने यहां पे डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए सिस्टम सिखाया। क्या सिस्टम सिखाया बच्चों की डिस्ट्रीब्यूट करते हैं जब ऐसा क्यों होता है? तो हमने यहाँ पे देखा कि यार ये जो पहले इसको प्लॉट करा कि प्लस एक्स था, ये माइनस एक्स था, ये आपका प्लस वाई था बच्चों, ये कितना था आपका नेगेटिव वाई था ना। पूरी चीज को इकट्ठा कर रहा हूं है ना। अब आप लोगों ने यहाँ क्या देखा कि यार हमको इनको प्लॉट करने के लिए भैया राइट एंगल बनाना पड़ता है, तो पहले हमने यहाँ पे क्वाड्रेंट लिख दिया कि ये फर्स्ट सेकंड थर्ड और फोर्थ था। फिर ये देख लिया कि इसके अंदर पॉइंट जो थे वो दोनों पॉजिटिव होंगे, इसके अंदर बच्चों नेगेटिव पॉजिटिव, इसके अंदर नेगेटिव नेगेटिव, इसके अंदर पॉजिटिव नेगेटिव। और ये क्यों बन रहा है ये तो आप लोगों ने एट्थ में सीख लिया होगा, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ये पॉइंट वाला सिस्टम तो ठीक है। अब हमारे दिमाग में क्या आया कि यार हमको इनको प्लॉट करना है तो राइट एंगल चाहिए। अगर राइट एंगल चाहिए ना बच्चों तो हमने यहाँ पे एक राइट एंगल बनाया है ना। अगर मैं यहां से राइट एंगल बनाता हूं ना तो मुझे क्या समझ में आएगा, ये ओ था, ये ए था बच्चों, ये बी था। तो इसको हमने देखा ये पॉजिटिव पी था, ये आपका पॉजिटिव बी था, क्योंकि पॉजिटिव एक्सिस थी, यहां पे भी पॉजिटिव एक्सिस थी, ठीक है। अगर ये पॉजिटिव एक्सिस थी, ये पॉजिटिव एक्सिस थी, तो अगर पॉजिटिव का स्क्वायर पॉजिटिव का स्क्वायर तो पॉजिटिव आता है, तो पाइथागोरियन से ये एच भी क्या आएगा बच्चों, पॉजिटिव आएगा, ठीक है। अब मैंने आप लोगों को बोला कि जिसमें यहां पे जिसकी वैल्यू पॉजिटिव आती है ना, ये मकान उसी का हो जाता है। तो साइन को देखेंगे पी बाई एच पॉजिटिव आ रहा है बच्चों, बी बाई एच पॉजिटिव आ रहा है कोस, टेन देखेंगे P by B positive positive आ रहा है, तो इनके रिवर्स भी पॉजिटिव आएंगे। इसलिए मैंने यहां पे बोला ऑल पॉजिटिव, इसका मतलब ये घर आपके सभी का है। सेकंड वाले घर में गए बच्चों, यहां से ऐसे लाइन ड्रॉ करी, ये आपका थीटा बना, इसके सामने वाला ये तो इस पे था तो ये प्लस का पी होगा, ये इस पे भी तो ये नेगेटिव भी होगा, लेकिन अगर मैं इस नेगेटिव बी का स्क्वायर कराऊंगा तो भी तो पॉजिटिव आएगा, इसलिए यहां पे एच कितना आएगा आपके पास, पॉजिटिव आएगा, ठीक है। अब हमको यहां पे चेक करना था ये घर किसका है, तो जो पॉजिटिव वैल्यू देगा उसी का घर है। तो साइन होता था पी बाई एच, ये पॉजिटिव है इसलिए साइन का, साइन का उल्टा कोसेक का भी पॉजिटिव आएगा। लेकिन अगर मैं कोस की बात करूंगा तो बच्चों माइनस का बी बाई एच तो माइनस आ गया, टेन की बात करूंगा तो पी बाय माइनस भी आ जाएगा, मतलब नेगेटिव आएगा। तो ये अगर आपका साइन कोसेक का, इसी तरीके से आपने यहां पे भी चेक करा माइनस माइनस ये पॉजिटिव हो जाते हैं टेन और कोट के लिए, इसीलिए अगर टेन और कोट का है। ऐसे यहां पे चेक कराओगे तो कोस और सेक ही आपको पॉजिटिव वैल्यू देगा, इसलिए ये वाला अगर किसका बच्चों, कोस और सेक का। यहां तक की चीज आप लोग समझ चुके हो क्या, ठीक है। अभी चलेगी क्लास और चलेगी, आप बोर मत होना, केवल आप लोग चीज समझने की कोशिश करना, क्योंकि इसको अपन बीच में नहीं छोड़ सकते, अगर बीच में छोड़ेंगे तो वापस क्लास कल जो होगी क्लास वो यहीं से स्टार्ट करनी पड़ेगी, ठीक है।
<clears throat> समझे आप लोग यहां तक की चीज को? कोई इंसान बोर तो नहीं हो रहा है ना, समझ में आ रहा है ना चीज? अरे समझ पा रहे हो ना? हाँ कमेंट करते रहिए, कमेंट करते रहो यार, ठीक है। अब आगे देखना चीज को। अब अपन ने जो इतनी समरी पढ़ी ना, उस समरी को अपन क्या करते हैं बच्चों, मर्ज करते हैं। और मर्ज करने के बाद क्या लिखते हैं समझना कि सर ट्रिग्नोमेट्री की फैमिली को अगर हम रिप्रेजेंट करना चाहें तो ट्रिग्नोमेट्री की फैमिली को रिप्रेजेंट करने के लिए हमको उनको चार प्लॉट देने पड़ेंगे। कितने प्लॉट देने पड़ेंगे बच्चों? चार प्लॉट। उन्हीं चार प्लॉट का नाम क्या होता है? क्वाड्रेंट होता है। तो ये जो होता है भैया वो फर्स्ट क्वाड्रेंट कहलाता है, ये आपका सेकंड क्वाड्रेंट कहलाता है, ये आपका थर्ड क्वाड्रेंट कहलाता है और ये आपका बच्चों फोर्थ क्वाड्रेंट कहलाता है, ठीक है। उसके बाद ये आपका 90 डिग्री होता है, ये भी आपका 90 डिग्री होता है, ये भी आपका 90 होता है, ये भी कितना होता है बच्चों आप लोगों के पास में 90 डिग्री होता है। समझ गए क्या आप लोग मेरी बात को यहां तक की चीज, ठीक है। अब आगे यहां क्या बोलेंगे कि हमको इन चारों में घर को जमाना है कि कौन किसका घर है। तो हम एक फॉर्मूला याद रखेंगे बच्चों, आफ्टर स्कूल टू कोचिंग। क्या याद रखोगे बच्चों? After school to coaching. लेकिन ये फॉर्मूला अभी गलत हो रहा है, ना तो आप स्कूल जा पा रहे हो ना आप लोग कोचिंग जा पा रहे हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, अपन घर पे ही पढ़ेंगे। लेकिन ये फॉर्मूला आप लोगों को याद रखना है। वापस बोलना था कि मेरे साथ साथ क्या बोला, after school to coaching, after school to coaching. समझ गए क्या बच्चों मेरी बात को, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, इस ए का मतलब क्या हुआ बच्चों, यहां पे जो होगा ना वो ऑल पॉजिटिव, ऑल पॉजिटिव मतलब इस घर के अंदर पॉजिटिव की स्पेलिंग भी भूल गया। अब देख लो गणित के चक्कर में ये इंग्लिश भूलता जा रहा हूं मैं। <clears throat> तो ये फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर ऑल पॉजिटिव, हाँ गणित के चक्कर में इंग्लिश भूल रहे, इंग्लिश नहीं आती कोई दिक्कत नहीं, Maths आनी चाहिए, Maths आती। तो ए मतलब क्या हुआ बच्चों, ऑल पॉजिटिव। और इस एस की बात करूं, एस मतलब साइन फैमिली, साइन फैमिली मतलब बच्चों साइन, साइन का उल्टा कौन होता था, कोसेक। तो यहां पे साइन और कोस दोनों क्या हो जाएंगे, पॉजिटिव। रिमेनिंग जितनी भी वैल्यू वो सब क्या बच्चों, नेगेटिव, ठीक है। यहां पे टी मतलब टेन फैमिली, इसका मतलब बच्चों टेन और कोट, टेन और कोट क्या हो जाएंगे आप लोगों के पास में पॉजिटिव, बाकी सब नेगेटिव ना। और ऐसा क्यों हुआ था जिसका मैंने आपको प्रूफ दे दिया। मैं चाहता तो आपको डायरेक्ट यहीं से स्टार्ट करता, लेकिन वो चीज फिर रटने में हो जाती, फिर अपन में और दूसरों में फर्क नहीं रहता, इसीलिए मैंने आप लोगों को एक एक चीज डिस्क्रिप्टिव समझाई, ठीक है। सी मतलब होता है बच्चों कोस फैमिली, कोस फैमिली मतलब कोस थीटा और कितना सेक थीटा, ये कोस थीटा और सेक थीटा यहाँ पे पॉजिटिव, रिमेनिंग जितनी भी वैल्यू होगी वो सभी क्या हो जाएगी बच्चों नेगेटिव। यहां तक की चीज क्लियर है क्या? ये तो अपन ने क्या करा, इनके घर का डिस्ट्रीब्यूशन कर दिया कि भैया ये साइन कोसेक सभी का घर है, ये पैतृक घर है इनका, ये केवल साइन और कोसेक का घर है, ये केवल टेन और कोट का घर है, ये केवल कोस और सेक का घर है। यहां तक की चीज क्लियर। लेकिन अब हम इनकी बाउंड्री करते हैं। बाउंड्री कैसे करते हैं बच्चों, ध्यान देना। अब मैं इस प्लस एक्स एक्सिस को हटा रहा हूं, इस प्लस एक्स एक्सिस को हटा रहा हूं क्योंकि एंगल के रेस्पेक्ट में अगर मैं बाउंड्री करता हूं तो ये आपके पास एक बेस लाइन है, है ना। इस रेस्पेक्ट में अगर यही लाइन इसी पे, इसका मतलब बच्चों ये एंगल कितने का, जीरो डिग्री का, है ना। और अगर 360 की बात करूं तो ये घूम के वापस यहां पे भी आ सकता है, इसका मतलब ये 360 भी है। तो ये जो लाइन होती है ना, ये बेस लाइन, ये बेस लाइन बच्चों आपके क्या कहलाती है, जीरो और 360 की। समझ गए, क्लियर चीज। अब मान लो ये बेस लाइन है, ये एंगल आपके से नीचे गिर गया था तो ये जीरो भी हो सकता है, 360 भी हो सकता है, कंप्लीट एंगल है ना। अब मैं <clears throat> इस वाले की बात करूं, इस वाले की बात करूंगा तो क्या बोलूंगा, ये यहां से स्टार्ट हुआ और ये आपके पास होगा क्या, ये एंगल आपके पास ये एंगल है, जैसे आपने इसको मीट करा, ये एंगल है, ऐसे एंगल है, एंगल है, ऐसे एंगल एंगल है ना।
लेकिन ये हाईएस्ट कितना हो सकता है, इसकी लिमिट क्या है? इस जीरो से लेके ये हाईएस्ट इस 90 तक की लाइन पे तो जा सकता है, ये लास्ट इसकी लिमिट है, यही तो पोर्शन बन रहा है, है ना, ध्यान देना, यही तो एंगल बन रहा है, बस यही वाला। तो इसकी पोर्शन केवल 90 डिग्री लास्ट लिमिट है। तो आप क्या बोलोगे, इसकी जो लिमिट हुई वो क्या हुई, यहाँ पे ये 90 डिग्री आ रहा है, है ना, क्योंकि देखो ये जीरो डिग्री की लाइन थी, ये आपकी 90 की। अगर मैं इस वाले की बात करूंगा तो, तो माइनस एक्स की जगह ये कितना हो जाएगा, 90 और 90, इसके रेस्पेक्ट में घूमना बच्चों। तो ये वाला खुद तो जीरो था, इसके रेस्पेक्ट में यहां पहुंचा, तो ऐसे था चीज ऐसे हो गई, है ना। ध्यान देना चीज पे हुआ क्या कि पहले ऐसे था जब तो जीरो था, अगर मैं इसको ऐसे कर दिया, जैसे कि ये बेस लाइन था इसके रेस्पेक्ट में ये ऐसे ही था तो जीरो, ऐसे सीधा कर दिया तो ये नब्बे बन गया, नब्बे लिख दिया। अगर मैं इसको ऐसे सीधा नहीं करके ऐसे कर दूं तो नब्बे और नब्बे ये वाला कितना हो जाएगा बच्चों, यहाँ पे एक सौ अस्सी हो जाएगा। तो ये वाली लाइन कितने की आ जाएगी, एक सौ अस्सी है ना। अब वापस बेस लाइन तो यही थी, अब आप यहां आ गए तो यहां आ गए तो क्या हुआ, नब्बे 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 कितना चल गया, दो सौ सत्तर। तो अब ये नेगेटिव वाई से हटके यहां पे अगर मैं बात करूंगा तो ये कितना हो जाएगा बच्चों, दो सौ सत्तर डिग्री का। और उसके बाद <clears throat> मैं यहां पे था, ऐसे भी गया, ऐसे भी गया, ऐसे भी गया, लास्ट वापस यहां आ गया, तो चारों चल गया, इसीलिए 90 और 4 कितना हो जाएगा, 90 90 90 90 कितना, 360 डिग्री। यहां तक की चीज समझ गए क्या? ये हमने इनकी दीवारों की लाइनें दे दी, है ना, दीवारों की लाइन दे दी। अब क्या हुआ बच्चों, एक दिन क्या हुआ, इनके फैमिली का डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा था, है ना, इनकी फैमिली का डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा था, तो डिस्ट्रीब्यूशन में क्या हुआ कि इनको ऐसे प्लॉट दे दिया, है ना, कोर्ट के सामने इनका फैसला हुआ, कोर्ट के सामने फैसला हो गया, क्या बोले कि भैया ये वाला अगर सभी का है, ये वाला अगर साइन कोसेक का है, है ना, ये वाला अगर टेन कोट का है, ये वाला अगर इसका कोसेक का ना। अब इनके जब लड़ाई हुई ना, तो इनके हुआ क्या कि भैया इनकी जमीन का बंटवारा हुआ, तो क्या बोला कि इससे इसमें सभी रह सकते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर आपके पास में 90 डिग्री माइनस थीटा है, 90 डिग्री माइनस थीटा, अब ये थीटा क्या होता है बच्चों, एंगल। अब आपके काम की चीज, ये आपका जो फर्स्ट क्वाड्रेंट है ये आपके टेंथ में है, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट पूरा आपके टेंथ क्लास में, आगे के क्वाड्रेंट आपके इलेवेंथ में मिलेंगे ना, लेकिन हम सभी क्वाड्रेंट को समझ के चलेंगे क्योंकि हम टैलेंटेड इंसान हैं, हमको समझना है। क्या बोल रहा हूं बच्चों, समझना। अगर मैं इस फर्स्ट क्वाड्रेंट की बात करता हूं तो फर्स्ट क्वाड्रेंट की लिमिट क्या हुई, आप इसके बीच में तो वेरी कर सकते हो, इसके बीच में वेरी कर सकते हो। आपका घर केवल यही है कि आप इस बाउंड्री से स्टार्ट होकर मैक्सिमम इस बाउंड्री पे जा सकते हो, आप इसके आगे नहीं कूद सकते हो ना, क्योंकि आपकी ये घर है ही नहीं आपका आगे। तो आप क्या बोलोगे, ये घर केवल यहां से यहां तक वेरी कर रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि लास्ट लिमिट 90 डिग्री, तो 90 डिग्री में से अगर मैं किसी भी एंगल को घटा दूंगा तब आपका ये वाला घर रहेगा, क्योंकि 90 से कम है ना, है ना, 90 से कम है, इसलिए मैंने यहाँ पे क्या लिखा, 90 माइनस थीटा। ये थीटा आपको कुछ भी हो सकता है, थीटा आपका मान लो मैं जीरो डिग्री मानता हूं तो 90 माइनस जीरो, 90 डिग्री मतलब दीवार पे रहेंगे। मैं मान लो यहाँ पे 10 डिग्री लिखता हूं तो 90 माइनस 10 करूंगा तो 80, तो भी अंदर ही रहेंगे। मैं मान लो 90 माइनस 20 लिखता हूं 20 डिग्री, तो भी 90 माइनस 20 कितना 70, तो भी आप इसके अंदर ही रहोगे। मैं मान लो 30 लिखता हूं तो 90 माइनस 30 कितना 60, तो भी आप क्या रहोगे, इसी के अंदर रहोगे। समझ पा रहे हो मेरी बात को, ठीक है। तो 90 माइनस थीटा, तो ध्यान रखना फर्स्ट क्वाड्रेंट की लिमिट क्या होती है बच्चों, 90 माइनस थीटा, ठीक है। अब आगे ध्यान देना, अब मान लो साइन और कोसेक की बाउंड्री बनानी, इनके लिए क्या बनाएंगे, ये लास्ट लिमिट कितनी थी 90, अगर मैं 90 से आगे जाता हूं मतलब 90 में कुछ एंगल जोड़ता हूं तभी तो मैं इसमें जाऊंगा। जैसे आप लोग इस दीवार पर बैठे हुए हो, है ना, ये 90 वाली दीवार पे। अगर आप इसमें कुछ ना कुछ एंगल जोड़ोगे, मान लो 10 डिग्री जोड़ा, 1 डिग्री जोड़ा, 2 डिग्री जोड़ा, तभी तो मैं इस दीवार से इसमें कूदूँगा ना। तो इसका मतलब हुआ क्या, सेकंड क्वाड्रेंट के अंदर क्या होता है बच्चों, 90 डिग्री प्लस थीटा जाते हैं। सेकंड क्वाड्रेंट के अंदर क्या होता है, 90 डिग्री प्लस थीटा जाता है, ठीक है। और अगर मैं यहां पे बात करूं इसकी लास्ट लिमिट क्या है, ये तो इसकी लोअर लिमिट थी, है ना, कि 90 डिग्री प्लस थीटा कराएंगे तो इसमें कूदेंगे। लास्ट लिमिट क्या है इनकी, लास्ट का है बच्चों 180 तक। इसका मतलब 180 से ज्यादा जाएंगे तो इधर चले जाएंगे, तो 180 से क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए ना। इसका मतलब 90 से तो ज्यादा लेकिन 180 से कम होगा, तब आप क्या बोलोगे वो क्वाड्रेंट कौन सा होगा, सेकंड क्वाड्रेंट। यहां तक की चीज भी समझ गए क्या, समझ पा रहे हो ना आप लोग मेरी बात को? मेरे को पता है आपके टाइम ज्यादा हो रहा है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, इस वाली चीज को समझना ही पड़ेगा। वापस बोल देता हूं, 90 से ज्यादा यहां पे और ये 180 से कम आपका यहां पे होगा। समझ गए बात को, क्लियर है चीज। आज की क्लास अगर आप लोगों ने समझ ली तो ध्यान रखना, ट्रिग्नोमेट्री में आनंद आ जाएगा। ये 180 से कम है ना। अगर मैं थर्ड वाले की बात करूंगा तो आप मेरे साथ साथ बोलना, आप लोग समझ पा रहे हो ना क्या बोलूंगा बच्चों थर्ड में, कि 180 से तो ज्यादा होगा लेकिन किससे कम होगा, 270 से कम होगा। कह सकता हूं कैसा कि ये 180 से तो ज्यादा है आपका, लेकिन इस 270 से क्या है, कम है। अगर ऐसा है तो क्या मैं ऐसा बोल दूं क्या 180 डिग्री से तो ज्यादा है ये वाला क्वाड्रेंट, लेकिन बच्चों ये 270 डिग्री से कम है क्या? समझ गए, इसकी लिमिट 180 से ज्यादा लेकिन किससे कम, 270 से कम। अच्छा आगे वाले की बात करूंगा तो इस कोस और सेक का प्लॉट क्या कहता है भैया कि 270 से तो ज्यादा है लेकिन लास्ट रेपो का है 360 पे, तो इसके क्या बोलेंगे 270 डिग्री से तो आपका कम ज्यादा है, सॉरी है ना, 270 से ज्यादा लेकिन किससे कम है बच्चों, 360 डिग्री से कम है। 270 डिग्री से तो ज्यादा है लेकिन किससे कम है बच्चों, 360 डिग्री से कम है। 270 से तो ये ज्यादा होगा लेकिन 360 से ये कम होगा। यहां तक की चीज समझ गए क्या आप लोग मेरी बात को, ठीक है। अब आगे <clears throat> 360 से भी ज्यादा जाना है तो हम यहां आ जाते हैं, फिर ये वापस क्या कहलाता है 360 डिग्री से आगे जाओगे तो आपके ये करा जाएगा, समझ गए। तो इस टाइप में ये चीजें आपके चलती है, इसको अपन बोलते हैं बच्चों क्वाड्रेंट सिस्टम, ठीक है। और ये जो क्वाड्रेंट सिस्टम होता है ये आपका इसी टाइप में रोटेट होता रहता है, चीजें चलती रहती है। यहां तक की चीज समझेंगे आप लोग मेरी बात को, इसमें कोई तकलीफ है क्या आप लोगों की चीज, है ना। अब आपको मैं टेंथ के हिसाब से केवल फर्स्ट क्वाड्रेंट को ही पढ़ाने की कोशिश करूंगा, बाकी की सभी चीजें आपके क्या होता है इलेवंथ के क्लास के हिसाब से, तो थोड़ा बहुत मैं आपको नॉलेज दे दूंगा वो वाली चीज भी, लेकिन ज्यादा नहीं है ना। यहां तक की चीज आप लोग समझ चुके हो क्या, कोई तकलीफ है क्या इसमें, कमेंट करके बता दो फटाफट। सबको मजा आ रहा है क्या, अच्छा लग रहा है ना? कोई इंसान ऐसा जो जिसको लग रहा हो यार ये क्या पढ़ रहे हैं, चीज को एकदम माइंड को ओपन करके पढ़ना। आज अपने बातें कम और काम ज्यादा किया है, कोई बात नहीं है ना, रोज ऐसे ही करना पड़ेगा, कभी कभी मजाक भी, कभी कभी पढ़ाई भी, ठीक है। यहां तक की चीज क्लियर है, अब आगे देखते हैं। केवल थोड़ी सी क्लास हो रही है दस पंद्रह मिनट की, दस पंद्रह मिनट हिम्मत रख लो। यहां तक की चीज क्लियर है, ओके। अब आगे देखना, <clears throat> इसमें तो कोई इश्यू नहीं, चलो इसको रफ कर ही देते हैं अपन। नहीं यार, रफ करने से पहले मैं आपको एक छोटी सी चीज और बता दूं। देखो छोटी सी चीज क्या बताता हूं बच्चों, यहां पे आप लोग एक छोटी सी चीज को नोटिस करना। क्या नोटिस करना <clears throat> कि अगर कभी भी हम 90 डिग्री और 270 डिग्री, अगर कभी भी हम 90 डिग्री और 270 डिग्री के रेस्पेक्ट में कूदेंगे ना, अगर कभी भी हम 90 डिग्री और 270 डिग्री के रेस्पेक्ट में कूदेंगे, मतलब अगर 90 और 280 यहाँ से अगर आप लोग छलांग लगोगे इधर जाने के लिए या इधर जाने के लिए, और यहाँ से भी आप इधर जाने के लिए या इधर जाने के लिए अगर छलांग लगाओगे, तो ध्यान रखना 90 और 270 डिग्री के अंदर अगर अपन छलांग लगाते हैं तो पड़ोसी पड़ोसी आपस में चेंज हो जाते हैं बच्चों। ये वाली चीज बहुत इंपॉर्टेंट है टेंथ के हिसाब से भी कि पड़ोसी पड़ोसी आपस में चेंज हो जाते हैं, मतलब साइन कोस में, टेन कोट में और सेक किस में चेंज हो जाता है बच्चों, कोसेक के अंदर ना। वापस बोल रहा हूं कि अगर आप 90 और 270 डिग्री, ये आपका 90 था, ये आपका 270 था, आपके अभी काम केवल 90 से ही पड़ेगा, ध्यान रखना 10th class में केवल काम 90 से ही है। RBSE वालों के लिए तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पूरी एक एक्सरसाइज इससे रिलेटेड है ना। <clears throat> तो 90 और ये 270, ध्यान रखना 90 और 270 के रेस्पेक्ट में, मतलब इस जगह पे खड़ा हो गया अगर मैं इस घर में कूदना चाहूं या इस जगह पे खड़ा होकर इस घर में कूदना चाहूं, इस जगह पे खड़ा होकर इस घर में कूदना चाहूं, चाहे इस जगह पे खड़ा होकर इस घर में कूदना चाहूं, तो हमेशा होता क्या है बच्चों, इस वाली लाइन को हम वर्टिकल लाइन बोलते हैं, इस वाले को हॉरिजॉन्टल बोलते हैं। तो इस वर्टिकल लाइन के रेस्पेक्ट में अगर आप लोग जंप करते हो ना इधर से उधर, तो हमेशा पड़ोसी पड़ोसी आपस में इंटरचेंज, मतलब साइन कोस में चेंज हो जाता है, कोस साइन में। कैसा होता है आगे बात करेंगे ना। टेन कोट में चेंज हो जाता है बच्चों, कोट टेन में चेंज हो जाता है, ठीक है। सेक कोसेक में चेंज हो जाता है और कोसेक किसमें चेंज हो जाता है आपका, सेक में चेंज हो जाता है, यहां तक कि समझ गए है ना। लेकिन अगर आप किसी वर्टिकल लाइन के रेस्पेक्ट की बात करो, ये तो आपकी हॉरिजॉन्टल लाइन थी, सॉरी ये वर्टिकल लाइन थी, इंग्लिश कमजोर है यार, ये आपके वर्टिकल लाइन थी है ना, ये आपकी वर्टिकल लाइन थी। और अगर आप हॉरिजॉन्टल लाइन के रेस्पेक्ट में बात करो तो हॉरिजॉन्टल लाइन में क्या है बच्चों, 180 और 360 डिग्री है ना। तो अगर मैं 180 और 360 डिग्री के रेस्पेक्ट में कहीं पे भी जंप करता हूं ना, तो वहां पे नो चेंज, नो चेंज मतलब वहां पे चीज चेंज नहीं होती है। मतलब 180 के रेस्पेक्ट में आप इधर कूदना चाहो, आप इधर कूदना चाहो तो चेंज नहीं होगा, ठीक है। आप ये 360 डिग्री के रेस्पेक्ट में इधर कूदना चाहो, इधर कूदना चाहो तो भी आपके चेंज नहीं होगा, मतलब साइन साइन ही रहेगा, कोस कोस ही रहेगा, टेन टेन ही रहेगा, कोट कोट ही रहेगा। समझ गए बात को, मेरी बात को क्लियर है चीज, <clears throat> यहां तक की चीज क्लियर। अब आगे बात करते हैं। मुझे पता है आप लोगों को थोड़ा सा बुरे लग रहा होगा, लेकिन कोई बात नहीं, समझने की कोशिश करना। वापस बोल देता हूं, after school to coaching, after school to coaching, उसके बाद वही 90 माइनस थीटा, यहां जाओगे 90 प्लस 180 माइनस, यहां जाओगे 180 270 का गैप, यहां पे 270 और 360 के बीच की चीज, ठीक है। सभी बता दिया आपको आफ्टर स्कूल टू कोचिंग, समझ पा रहे हो ना बात को? अरे बोलते रहो यार, मैं मेहनत आप लोगों के लिए कर रहा हूं। ये सब चीजें ऐसा नहीं है कि मैं आपको अगर मान लो 60 मिनट से ज्यादा पढ़ा दूंगा तो मैं मेरिट में आ जाऊंगा, है ना। मेरिट में आप लोग ही आओगे, नंबर आप लोगों के अच्छे आएंगे, इसीलिए कॉन्सेंट्रेट करना चीज पे। यहां तक की चीज क्लियर। अब बच्चों मैं आप लोगों को एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बताने जा रहा हूं, जो कंसेप्ट आपके 10th class का 8.2 कवर करेगा। और अगर आप लोगों के कोर्स चेंज नहीं होता RBSE वालों के, तो शायद आपके सिक्स्थ चैप्टर होगा ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज, हाँ शायद सिक्स्थ ही होगा, तो उस वाले चैप्टर के अंदर आएगा ना, ठीक है। अब ध्यान देना चीज पे, जैसे मान लो <clears throat> यहाँ पे हमारे पास एक ट्राइंगल है, ये ट्राइंगल है ए बी और ये सी, ठीक है। यहाँ पे मैं मान लेता हूं 90 डिग्री, ठीक है। अगर यहाँ पे पहले मैंने 30 डिग्री माना था ना, तो ये वाली चीज कितनी आई थी बच्चों, 60 डिग्री आई थी, ठीक है। तो आप लोगों को पता है तीनों एंगल का सम कितना होता है <clears throat> 180, उसी का समझ समझा रहा हूं चीज। तो आप लोगों ने यहां पे भी देखा था चीज साइन 30 जो था ना वो किसके बराबर था बच्चों, कोस 60 के बराबर था। ये तो मैंने आपको देसी भाषा में बताया था, वैल्यू निकाल के यहां से पी बाई एच को सोल्व करके। अब इसको थोड़ा मैथमेटिक्स की भाषा में सीखे तो होगा क्या, <clears throat> यहां पे अगर मान लो मैं थीटा मान लेता हूं, यहां पे क्या मान लेता हूं बच्चों, थीटा मान लेता हूं, यहां पे क्या मान लेता हूं, थीटा। तो यहां पे जो चीज आएगी वो क्या होगा, सुनना, इन तीनों एंगल का सम कितना होगा बच्चों, 180। तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं क्या, angle A plus angle B plus angle C तीनों मिला के कितने बच्चों, 180 के। ये ए, ये बी और ये सी 180 के। एंगल ए आपको नहीं पता है तो एंगल ऐसा कैसा, एंगल बी की बात करोगे तो बच्चों कितना है, 90 डिग्री कह सकता हूं क्या। अच्छा एंगल सी की बात करोगे तो वो कितना है, थीटा, ये इज इक्वल टू कितना है, 180 डिग्री कह सकता हूं। अच्छा ये एंगल ए ऐसा कैसा प्लस थीटा ऐसा कैसा, पहले प्लस के 90 को इधर भेज रहा हूं तो ये कितना आ जाएगा, 90 डिग्री आ जाएगा, क्योंकि माइनस का हो जाएगा ना, तो 180 में से माइनस आएगा कितना, 90 डिग्री। अगर मेरे को एंगल ए चाहिए तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं क्या बच्चों, प्लस का थीटा इधर जाएगा तो कितना, माइनस का थीटा, एंगल ए कितना, 90 माइनस थीटा कह सकता हूं कैसा। इसका मतलब क्या हुआ बच्चों कि एंगल ए की जो वैल्यू आ गई ना, वो मैंने आप लोगों के सामने सिंप्लीफाई करके बता दी कि ये एंगल ए कितने का आ जाएगा, 90 डिग्री माइनस थीटा का। यहां तक की चीज क्लियर है क्या, ये 90 माइनस थीटा का जाएगा, है ना। अब आगे ध्यान देना, अगर मैं ये थीटा मानता हूं, जैसे मान लो मैंने आप लोगों को बोला कि मुझे साइन थीटा बताओ, मुझे क्या बताओ बच्चों, साइन थीटा बताओ, तो साइन थीटा क्या होगा, थीटा के सामने वाला ये परपेंडिकुलर है ना, ये क्या बच्चों आपके पास में बेस और ये कितना हाइपोटेनस, ठीक है। तो अगर मैं आप लोगों को साइन थीटा पूछूं तो साइन थीटा क्या होता है बच्चों, पी बाई एच होता है ना, तो पी बाई एच होता है तो साइन थीटा कितना, परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर कितना बच्चों, ए बी, या आपके पास ए बी। हाइपोटेनस कितना है पहलवानों, ए सी, या आपके पास ए सी। मन लगा के पढ़ते रहो, हाँ लग रहा होगा जबरदस्ती पढ़ा रहे सर, जबरदस्ती पढ़ा रहे हैं, कोई बात नहीं, केवल आज आज की बात है, कल से आपके पास <clears throat> कम कर देंगे क्लास, ठीक है। आज ज्यादा पढ़ ली कोई बात नहीं, कोशिश करो यार। साइन साइन कोई बोल बोरियत तो नहीं हो रहा, किसी को सही में लग रहा हो कि सर ज्यादा हो गया तो मेरे को बता देना कमेंट करके ना, और किसी को लग रहा हो नहीं आनंद आ रहा सर पढ़ाते रहो, जब आपको ऐसे अंदर से फीलिंग आएगी ना कि अरे यार आनंद आ रहा है यार सर आप जोरदार पढ़ा रहे हो यार, आप मेरे को मजा आ रहा है, तब मान लेना कि आपके सौ में से सौ नंबर आ जाएंगे। जैसे ही आप लोगों ने ऐसे सोचा ना कि अरे यार सर ये क्या है ज्यादा हो गया, इतना कोई पढ़ता है क्या, जिस दिन ध्यान रख लेना आप वापस नीचे आते जाओगे ना। सौ में से सौ नंबर लाना है, इसीलिए पेशेंस रख के पढ़ते जाओ। तो साइन थीटा आपका पी बाई एस था, मतलब कितना, ए बी डिवाइड बाय कितना हो गया बच्चों, ए सी हो गया ना, ठीक है। अब यहां से मान लो मैं आपको बोलूं कोस और थीटा की जगह क्या इस बार ये वाला पोर्शन ले रहा हूं, एंगल ये वाला ले रहा हूं ए वाला, तो कोस आगे क्या लिख सकता हूं, ये 90 माइनस थीटा लिख दूं क्या, क्योंकि थीटा की जगह जैसे मान लो मेरे को कोस ए निकालना था ना, कोस ए मतलब ए एंगल निकालना था, उस ए एंगल को रिप्लेस किससे करा सकता हूं बच्चों, 90 माइनस थीटा से करा सकता हूं क्या, तो ये एंगल 90 माइनस थीटा हो गया ना, समझ गए बात को। तो जब ये एंगल 90 माइनस थीटा हो गया तो ये क्या होगा, बेस अपॉन हाइपोटेनस। तो उस कंडीशन में क्या मैं ऐसा बोल दूं क्या, जब आप लोग ये वाला एंगल लेते हो ना, तो बच्चों परपेंडिकुलर तो ये होगा और बेस आपका ये होगा, समझ गए मेरी बात को। तो हम ऐसा लिख सकते हैं बेस ये होगा, मतलब बेस कितना आप लोगों के पास में ए बी, ए बी है ना, हाँ A B divide by hypotenuse क्या है बच्चों, ए सी, ये ए सी है। क्लियर है चीज। अब ये ए बी अपॉन ए सी, ये ए बी अपॉन ए सी, पहले तीस साठ से बताया था, ये दोनों इक्वल आ गए क्या, समझ गए मेरी बात को। इसका मतलब क्या हुआ बच्चों कि यहां से हम ऐसा कह सकते हैं कि भैया जो साइन थीटा है ना, वो साइन थीटा किसके इक्वल होता है, कोस 90 डिग्री माइनस कितना थीटा। इसीलिए मैंने आप लोगों को अभी थोड़ी देर पहले एक चीज़ बोली थी, अगर ये थीटा है और ये 90 माइनस थीटा है, तो अगर मैं इन दोनों का सम करूं, इस वाली चीज़ को इस वाली चीज़ को ना, तो आप क्या बोलोगे, इसका थीटा प्लस ये 90 डिग्री कितना माइनस का थीटा है ना, इन दोनों का अगर आप लोग सम कराते हो तो माइनस के थीटा से प्लस का थीटा कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि ये दोनों सेम थे ना, समझ गए मेरी बात को। ये थीटा था, यहाँ पे ये 90 माइनस थीटा, थीटा से थीटा खत्म, इसीलिए दोनों का सम कितना बना बच्चों 90 डिग्री। जो चीज मैं आपको पहले बता चुका था और मैंने बोला था आगे जाके प्रूफ करूंगा, तो ये मैंने प्रूफ कर दिया कि यहाँ का थीटा और यहाँ का थीटा जो होगा उन दोनों का सम कितना होता है हमेशा 90 डिग्री, क्योंकि आपको सोल्व करके बता दिया। क्लियर है चीज यहाँ तक की, समझ गए मेरी बात को, है ना। और ये चीज भी आप समझ गए कि साइन नाइनटी, साइन थीटा जो होता है वो किसके इक्वल होता है बच्चों, कोस 90 माइनस थीटा के, ठीक है। तो यहां से हमारे पास जो इंपॉर्टेंट रिजल्ट आए ना, वो इंपॉर्टेंट रिजल्ट क्या होता है उसको भी मैं आपके सामने लिख देता हूं, समझना चीज को ध्यान से। इंपॉर्टेंट चीज क्या मिली, जो साइन थीटा होता है बच्चों वो किसके इक्वल होता है, कोस 90 माइनस थीटा के, क्योंकि दोनों का सम 90 बनना चाहिए, समझ पा रहे हो ना। ऐसे ही आप लोगों के पास में ये अगर मैं यहाँ पे ऐसा लिख दूं कोस थीटा, तो वो भी किसके इक्वल हो जाएगा बच्चों, साइन 90 माइनस थीटा के, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है ना, साइन इसको वेरी करा सकते हैं। ऐसे हमारे पास टेन थीटा जो होगा बच्चों वो किसके इक्वल हो जाएगा, कोट 90 माइनस थीटा के। ध्यान रखना चीज को कैसे, या आप लोग प्रूफ करके देख लेना टेन और कोट का, है ना। ऐसे आप क्या बोलोगे, कोट अगर थीटा लेते हो तो आपके पास वो किसके इक्वल आ जाएगा बच्चों, टेन नाइनटी माइनस थीटा के। समझ पा रहे हो ना चीज, ऐसा क्यों होगा, वापस बोल देता हूं, जैसे साइन और कोस का प्रूफ करा था वैसे ही टेन और कोट का भी प्रूफ हो जाएगा कि टेन थीटा को निकालना इस थीटा के रेस्पेक्ट में पी बाई बी करके, है ना। कोट 90 माइनस थीटा मतलब कोट 90 माइनस थीटा को निकालना वापस बी बाई पी करके, तो आपको दोनों सेम वैल्यू मिलेगा। ऐसे ही कोट के लिए करोगे तो भी सेम वैल्यू मिलेगी। ऐसे ही बच्चों सेक और कोसेक जो होते हैं ना वो भी आपस में क्या करते हैं, सेम वैल्यू देते हैं। जैसे ये <clears throat> sec theta आपका, तो ये आपके इक्वल होगा कोसेक 90 माइनस थीटा के, और ऐसे ही बच्चों अगर ये कोसेक 90 माइनस थीटा है तो ये किसके इक्वल होगा, सेक थीटा के। समझ गए मेरी बात को। इसीलिए यहाँ पे क्या होता है, जो पड़ोसी पड़ोसी होते हैं वो दोनों 90 डिग्री के सम में हमको सेम वैल्यू देते हैं, ऐसा मैं आप लोगों को समझा चुका हूं। क्लियर है चीज। लास्ट पांच मिनट और ये आज की क्लास खत्म, ठीक है। यहां तक की चीज समझे। अब आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन आएगा ना, आपके एक्सरसाइज के जो क्वेश्चन आएंगे वो कैसे आएंगे, एक बार हम उन क्वेश्चंस के बारे में बात कर लेते हैं, उसके बाद आगे देखेंगे, ठीक है। <clears throat> उसके बाद आज आप फ्री, पढ़ते रहो। किसी दिन अगर अपना मिलने की मुलाकात हुई, ये लॉकडाउन खुलेगा तो एक दिन अपन सभी जने जो अपना CBSE RBSE 10th का बैच होगा, सभी जने इकट्ठे करके मेरी तरफ से आपको हॉट कॉफी नहीं कोल्ड कॉफी पिलाऊंगा, सॉरी गर्मी का सीजन है, कोल्ड कॉफी पिलाऊंगा और विद विद आइसक्रीम है ना, कोल्ड कॉफी विद आइसक्रीम। तो जो अच्छे से पढ़ेगा, जो अच्छे मार्क्स लाएगा टेस्ट में, उन सभी को मैं cold coffee with ice cream, ठीक है, कितने की आती नहीं पता, लेकिन सबको पिलाऊंगा। अब आगे <clears throat> जैसे मान लो आपके पास एग्जाम्पल क्या आएगा बच्चों, आपको बोलेंगे कि sine twenty degree divide by cos seventy degree, sine twenty degree divide by कितना, कोस सेवेंटी डिग्री, इसको आपको वैल्यू बतानी। एक आपको मैंने पूछ लिया बच्चों, मान लो tan twenty one degree divide by cot नब्बे में से इक्कीस घटाओ कितना आता है, सिक्सटी नाइन, फिफ्टी नाइन और एक कितना होता है, अस्सी हो जाएंगे ना, सिक्सटी नाइन, सिक्सटी नाइन बिल्कुल, cot sixty nine degree is equal to question mark. मैंने आपके सामने ये दो क्वेश्चन लिखे कि भैया एक तो इसका वैल्यू बता दो, एक इसका वैल्यू बता दो, ठीक है, ध्यान देना बस ये लास्ट दो क्वेश्चन इसके बाद नहीं पढ़ेंगे ना। तो साइन ट्वेंटी और कितना <clears throat> कोस सत्तर डिग्री ये लिखा हुआ है। तो अब होगा क्या, जब भी इस टाइप का पैटर्न आ जाएगा ना, तब आपको मैं आंसर निकालने का तरीका तो बता देता हूं, उसके बाद लिखने का तरीका। आंसर निकालने का तरीका क्या बच्चों, कि यहां पे साइन और कोस लिखा हुआ है, इन दोनों में से किसी भी एक को चेंज करा देना मन में। अगर मान लो मैं मन में चेंज करूंगा ना, सुनना ध्यान से, अगर मैं इस कोस सत्तर को मन में चेंज कराता हूं, तो मैंने आप लोगों को सिखा रखा है बच्चों, क्या सिखा रखा है कि जो पड़ोसी पड़ोसी होते हैं वो नब्बे डिग्री के सम के अंदर सेम वैल्यू देते हैं। तो क्या मैं ऐसा लिख सकता हूं क्या, इस कोस सत्तर डिग्री को काट के कि भैया ये कोस सत्तर है वो तो साइन ट्वेंटी होगा, कह सकता हूं ना ऐसा कि जो कोस सत्तर है उसको काट के ऐसा कह सकता हूं कि कोस सत्तर जो है वो कितना होगा भैया, साइन ट्वेंटी डिग्री होगा, कह सकता हूं ऐसा, ठीक है। साइन ट्वेंटी से ये साइन ट्वेंटी खत्म, आंसर कितना आ जाएगा बच्चों, एक आ जाएगा। समझ गए बात को, क्लियर चीज वापस बोल रहा हूं, इस कोस सत्तर को मैं साइन ट्वेंटी लिख सकता हूं ना, क्योंकि मैंने आपको बताया कि जब दो पड़ोसी का सम नब्बे डिग्री होता है, जब दोनों एक दूसरे में चेंज होते हैं, इसका मतलब कोस सत्तर की वैल्यू वही होगी बच्चों जो साइन ट्वेंटी होगी। तो यहां पे मैं साइन ट्वेंटी लिखता हूं, इसकी जगह पे तो साइन ट्वेंटी से साइन ट्वेंटी खत्म हो जाएगा, आंसर कितना आ जाएगा आप लोगों के पास में एक। आंसर निकालने का तरीका सीख गए, लिखने का तरीका भी सीखेंगे। पहले इसको देखते हैं, ये जैसे आपके पास टेन ट्वेंटी वन है, किसी भी एक को चेंज करा दो, मान लो ये कोट सिक्सटी नाइन है, तो मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं कि ये टेन ट्वेंटी वन होगा, क्योंकि इसको नब्बे में से घटा लो तो ये सेम वैल्यू देते हैं ना पड़ोसी पड़ोसी नब्बे के सम में, तो कोट सिक्सटी नाइन को काट के मैं ऐसा बोल सकता हूं कि भैया ये तो टेन ट्वेंटी वन ही तो है, तो इस टेन ट्वेंटी वन से टेन ट्वेंटी वन खत्म, आंसर कितना आ जाएगा एक। ये इतनी चीजें सिखाने के लिए, अब ये इतनी सी चीज थी, इसके लिए मैंने आप लोगों के सामने ये एक सवा घंटा आपके लिए बर्बाद किया ना, बर्बाद नहीं किया सॉरी आबाद किया आप लोगों के लिए, आप अच्छा चीज सीख पाओ, ठीक है। तो ये इसका आंसर निकालने का तरीका हो गया एक, क्योंकि पड़ोसी पड़ोसी नाइंटी डिग्री के सम में क्या करते हैं बच्चों, सेम आंसर देते हैं, ठीक है। बड़ी गर्मी हो रही है यार, हाँ जी <clears throat> समझ गए यहां तक की चीज। अब इसका आंसर लिखेंगे कैसे हम ना, ये तो आपके मैंने डायरेक्ट जुगाड़ करके बता दिया कि इसका आंसर कितना होगा बच्चों, वन होगा, ठीक है। ये टेन ट्वेंटी वन और डिवाइड बाय कितना था, सॉरी टेन नहीं था, कोट सिक्सटी नाइन था, ये आपका कोट सिक्सटी नाइन, ठीक है। अब आप लोग चीज को समझना ध्यान से, यहाँ कितना था, कोस सेवेंटी डिग्री, ये कोस आपका सत्तर डिग्री। अब लिखेंगे कैसे बच्चों, आपको पता है कि चेंज तो कराते हैं, लेकिन वहां पे चेंज कराने के लिए होता क्या है कि जो साइन थीटा होता है ना वो किसके इक्वल होता है बच्चों, कोस नाइंटी माइनस थीटा के इक्वल होता है। जो साइन थीटा होता है वो किसके इक्वल होता है, कोस नाइंटी माइनस थीटा के इक्वल होता है, यही तो मैंने आपको बताया। तो अगर साइन थीटा आपका कोस नाइंटी माइनस थीटा के इक्वल होता है, तो क्या मैं यहां पे ऐसा बोल सकता हूं क्या बच्चों कि ये फर्स्ट वाला साइन ट्वेंटी तो ऐसा कैसा है ना, ये साइन ट्वेंटी तो ऐसा कैसा, लेकिन कोस नाइन्टी माइनस थीटा लिखूंगा ना, कोस नाइन्टी माइनस थीटा लिखूंगा बच्चों, तब जाके आपके पास वो चीज़ क्या बन रही होगी, साइन थीटा बन रही होगी ना। जब मैं कोस नाइन्टी माइनस थीटा लिखूंगा तब वो साइन थीटा बन रहा होगा, है ना। इसका मतलब क्या हुआ, ये कोस ऐसा कैसा, अगर मैं इस नब्बे में से ये ऊपर वाला बीस घटा दूं, अगर मैं नब्बे में से ऊपर वाला बीस घटा दूं तभी तो ये नब्बे माइनस बीस करके ये कितना बन जाएगा, यहाँ पे साइन बीस बन जाएगा। जैसे मैं यहाँ पे थीटा की जगह बीस बीस लिख दूं, है ना, क्योंकि हमको यहाँ पे बीस के ऊपर, तो थीटा की जगह यहाँ पे देखना बीस लिखा मैंने, थीटा की जगह बीस लिखा, यहाँ पे भी थीटा की जगह कितना लिख दिया, बीस लिख दिया। तो ये साइन ट्वेंटी ये किसके बराबर हो गया, कोस नाइन्टी माइनस ट्वेंटी तो लिख सकता हूँ, और नाइन्टी माइनस ट्वेंटी करने पे सत्तर बन रहा है कि ये कोस सत्तर बन रहा है, तो इसका मतलब ये कोस सत्तर हो गया, ये कोस सत्तर किसके बराबर हो गया, साइन ट्वेंटी का, है ना। तो आप लोग इसको लिखोगे जब ऐसा लिखोगे, इस कोस सत्तर को पहले क्या लिख सकते हो, कोस नाइन्टी माइनस ऊपर वाली चीज, हमेशा ऊपर वाली चीज जो लिखी हुई उसी एंगल को लेना है। तो 90 माइनस ऊपर वाला कितना लिखा बच्चों, 20, ये 90 माइनस 20, तो ये साइन 20 ऐसा कैसा आपका, और डिवाइड बाय ये कोस 90 माइनस 20, कोस 90 माइनस 20 किसके बराबर होता है बच्चों, साइन 20 के, तो यहाँ पे कितना साइन 20, ये दोनों कैंसिल, आंसर कितना वन। इसको लिखने का तरीका और अच्छे से सीखेंगे कल, कोई तकलीफ वाली बात नहीं, अभी केवल समझते हुए चलना। अभी आपको इतनी सी चीज समझ में आनी चाहिए कि कोस सत्तर को मैं मिटा दूंगा तो क्या लिख सकता हूं, साइन ट्वेंटी ओरल, क्योंकि दोनों का सम नब्बे होता है तो ये खत्म हो जाएंगे, आंसर कितना आ जाएगा एक। समझ गए क्या बात को। ऐसे ही अगर आप लोग इसको भी लिखने की कोशिश करोगे ना टेन वाले को भी, तो इसमें भी यही होगा बच्चों। क्या सीखा अपन ने कि जो टेन थीटा होता है ना वो किसके इक्वल होता है, कोट नाइन्टी माइनस थीटा, बताया था आपको ऐसा, ठीक है। इसको लिखने का तरीका मैं कल आपको और अच्छे से पढ़ाऊंगा ना, लेकिन आज आपकी एनर्जी भी खत्म हो गई इसीलिए देख रहे हैं। जैसे मान लो थीटा यहाँ पे ट्वेंटी वन है, मेरे को दोनों को ट्वेंटी वन बनाना, तो मान लो थीटा यहाँ पे मैं ट्वेंटी वन लिख दूं, यहाँ पे भी थीटा कितना ट्वेंटी वन, तो ये ऐसा बन रहा है कि टेन ट्वेंटी वन जो है ना बच्चों वो किसके बराबर है आप लोगों के पास में, कोट नाइन्टी माइनस ट्वेंटी वन के, कह सकता हूं ना ऐसा। और नाइन्टी माइनस ट्वेंटी वन करने पे क्या बन रहा है, टेन ट्वेंटी वन किसके बराबर आ रहा है, यार कोट सिक्सटी नाइन के बराबर, ठीक है। तो आप इस कोट सिक्सटी नाइन को किससे रिप्लेस करा सकते हो, आप ऐसा लिखोगे ये टेन ट्वेंटी वन ऐसा कैसा, क्या स्टेप आ जाएगी बच्चों, कोट सिक्सटी नाइन की जगह कोट नाइन्टी माइनस कितना, ये आपका ट्वेंटी वन लिख सकते हैं, ये नाइन्टी माइनस ट्वेंटी वन, अगली स्टेप आ जाएगी बच्चों टेन ट्वेंटी वन अपॉन कितना, कोट, कोट नहीं, टेन नाइन्टी माइनस ट्वेंटी वन को किसके बराबर लिख सकते हैं, टेन ट्वेंटी वन, ये आपका खत्म, आंसर कितना वन। क्लियर है चीज, कोई बात नहीं, मेरे को पता है कि लास्ट के दो क्वेश्चन आप लोग नहीं समझोगे, पर आप लोग केवल एक चीज समझ जाना, ओरल निकालना कि कोट 69 को मैं काट के टेन ट्वेंटी वन लिख सकता हूं, ये ओरल समझ जाना, ये डिस्क्रिप्टिव चीज मैं आपको कल अच्छे से और समझा दूंगा, ठीक है। आज मुझे पता है कि आप लोग भी बोर हो रहे हो, है ना, <clears throat> ठीक है, क्लियर चीज यहां तक की, ओके। अब ये तो बात थी बच्चों पढ़ाई की, तो आप लोगों ने पढ़ा है, आज तो अपन ने काफ़ी टाइम स्पेंड किया, तो आप लोगों को चीज़ समझ में आ रही है ना। एक बार मुझे आप लोग कमेंट करके बताते रहो कि यार आप जो चीज़ पढ़ रहे हो वो आपको समझ में आ रही है नहीं आ रही। देखो मैं आपको अभी भी बता रहा हूँ कि मैं आपको थोड़ा सा हार्ड और थोड़ा सा अच्छे क्वेश्चंस और थोड़े से अच्छे कंसेप्ट बता के चलूंगा, क्योंकि होता क्या है कि ये मैथमेटिक्स केवल आपके टेंथ में ही काम नहीं आएगी ना। आप इन फ्यूचर अगर कोई अच्छा सब्जेक्ट लेते हो, जैसे साइंस में लेते हो या फिर आप कोई भी कॉम्पिटिटिव तैयारी करते हो, तो वहां पर आपके कंसेप्ट क्लियर होना जरूरी है ना। बाकी हम रट के केवल नंबर ले आएंगे सौ में से सौ, उसमें से काम नहीं चलेगा। हमको सही में हम उस लायक होने चाहिए कि हमारे सौ में से सौ नंबर आ रहे हैं, उस लायक भी हम होने चाहिए ना।
ऐसा नहीं किसी से चीटिंग कर ली, सौ में से सौ लिया है, पास हो गए, तुक्के मांगे, ऐसा नहीं। लगना चाहिए किसी इंसान को आपकी शक्ल देख के कि अरे यार इसकी शक्ल पे Maths लिखी हुई है, हाँ यहाँ पे M A T H S, ऐसे शक्ल पे Maths लिखी हुई, इतनी Maths आपको आनी चाहिए। समझ रहे हो मेरी बात को? तो आप लोग हमारे साथ जुड़े रहो, ज़्यादा से ज़्यादा इस ऐप को शेयर करो। और एक और मैं आपके सामने बहुत बड़ी बड़ा अनाउंसमेंट कर देता हूं कि 10 मई तक आपके जो ये ट्रिग्नोमेट्री होगी इसको तो हम खत्म करने की कोशिश करेंगे, ठीक है, लेकिन 10 मई तक अगर आप CBSE के बैच में एडमिशन लेना चाहते हैं, RBSE के बैच कल या परसों में अनाउंस हो जाएगा, जो CBSE के बेच में पढ़ना चाहते हैं उसका शुल्क है बच्चों टू थाउजेंड रुपये। और बाकायदा जिस एनर्जी के साथ में आपको मैंने फर्स्ट डे पढ़ाया उसी एनर्जी के साथ में मैं आपको कोर्स के टिल लास्ट डेट जो होगी उस एनर्जी तक मैं आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो ऐसा टेंशन मत लेना कि यार सर शुरू में अच्छा पढ़ा रहे बाद में खराब पढ़ा देंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। इंसान वो का वही है, मैथमेटिक्स वो की वही है, कुछ भी चेंज नहीं होना, जैसा आज पढ़ रहे हैं वैसा ही कंटिन्यू पढ़ेंगे। और मेरे को ऐसा लग रहा है कि मैं ज़्यादा मेहनत कर रहा हूँ, आपके अंदर से वो चीज़ नहीं आ पा रही, तो आप थोड़ा सा अपने आप को इंप्रूवमेंट करो यार। अगर आप लोग ऐसे एनर्जी नहीं दिखाओगे तो फिर सामने वाले को मजा नहीं आता पढ़ाने में ना। तो मैंने आपको टेस्ट की बोला था, आप लोगों ने टेस्ट के लिए मैसेज नहीं किया, कोई बात नहीं, जिस इंसान ने कल मैसेज नहीं करा वो आज मैसेज करना, टेस्ट के लिए पूछना, और जिसने मैसेज कर दिया है वो हमको टेस्ट सबमिट करवा देना, आपको हम मार्क्स दे देंगे, ठीक है। यहां तक की चीज़ समझ गए आप लोग मेरी बात को? जो जितना भी पढ़ा एक बार समझ में नहीं आए तो इस वीडियो को आप लोग लाइव खत्म होने के बाद में आपको स्टडी मटेरियल मिल जाएगा, उस वीडियोस को आप वापस से देखना, दो बार देखना, चीज़ आपको समझ में आ जाएगी। फिर भी अगर कोई डाउट रहता है तो भले रात को बारह भी बज रही हो ना, आप मुझे मैसेज करके पूछ लेना कि सर मुझे ये चीज़ समझ में नहीं आ रही, ठीक है बच्चों। मिलते हैं कल, ओके, थैंक यू, धन्यवाद।